बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Please like and subscribe my channel. Novel है Rasmon ki bhent charhi Main Bechari, राइटर हैं Shagufta Nawaz. नूरी नूरी किधर मर गई हो, इधर आओ। ईमान नूरी को पूरे घर में आवाज़ें दे रही थी। जी बाजी, नूरी डरती हुई हाथ जोड़ती अब ईमान के सामने खड़ी थी। किधर मर गई थी तुम, कब से हम तुम्हें बुला रही थी। ईमान गुस्से में भरी खड़ी थी। मैं वो ज़वार शाह साहब के कपड़े इस्त्री कर रही थी। नूरी ने डरते डरते कहा। क्यों, तुम क्यों कर रही थी? क्या बाकी सारे नौकर मर गए हैं जो तुम अब उनकी खिदमतें करने लगी? ईमान ने इसे गुस्से से देखते कहा। वो बीबी जी नूरी अब कोई जवाब नहीं दे पा रही थी। हाँ बोलो, अब क्या बीबी जी लगा लगाया हुआ है? ईमान ने सख्ती से कहा। नूरी अब खामोश खड़ी थी, बस दिल में दुआ कर रही थी कि कोई आके इनके अकाब से बचा ले। क्या हो गया है ईमान, क्यों चिल्ला रही हो नूरी पे? खानम बेगम इनकी आवाज़ सुनकर अब इधर ही आ गई थी। अम्मा जी ये आप इनसे इससे पूछे, जब आपने इसको खास हमारे लिए रखा है तो ये दूसरों के काम क्यों करती है? ईमान ने नूरी की तरफ इशारा करते हुए अम्मा से कहा। बेटा कुछ नहीं होता, अगर इसने किसी और का काम कर भी लिया है तो तुम मिट्टी डालो इस पर। अब बता तुझे इससे क्या चाहिए? अम्मा ने मामले को रफा दफा करने की कोशिश की। अम्मा हमारी फ़्रॉक की मैचिंग दुपट्टा नहीं मिल रहा जो हमने दो दिन पहले स्पेशल ऑर्डर पे तैयार करवाया था। ईमान ने अपनी सारी बात मुकम्मल की। तो क्या तो अब वो बारीक दुपट्टा पहनेगी इस फ्रॉक के साथ? हमने वो दुपट्टा तुम्हारे कमरे से उठवा लिया था। खानम बेगम ने इसे गुस्से से देखते हुए कहा। लेकिन क्यों अम्मा, हमने वो इसलिए नहीं बनवाया था कि आप छुपा कर रख दें। ईमान को अब अम्मा पे हैरत हो रही थी। देख बेटा, तू चादर पहनेगी, हम तुम्हें इजाज़त नहीं देंगे कि तुम बारीक दुपट्टा पहन कर शादी पर जाओ और लोग फिर हम पर बातें करें। खानम बेगम ने अपना फ़ैसला सुना दिया था। लेकिन अम्मा। लेकिन वेकन कुछ नहीं, तो चादर पहन कर ही शादी पर जाएगी, ये हमारा आखिरी फ़ैसला है। खानम बेगम ने इसे हाथ का इशारा करके चुप करवा दिया था। अमान को अब रह रहकर खानम बेगम पर गुस्सा आ रहा था। इतना खूबसूरत फ्राक और मैं उसको चादर पहनकर छुपा लूँ, ये तो हो नहीं सकता। हम भी आपकी पोती हूँ, कुछ ना कुछ तो हल निकाल ही लूँगी। ईमान ने दिल में सोचा और अपने कमरे में आ गई। इसने अपनी अलमारी खोलकर सारे कपड़े ऊपर नीचे की फेंकनी शुरू कर दिए। एक नीले रंग का दुपट्टा इसे मिल ही गया और इसके फ्राक के साथ मैच भी कर रहा था। इसने जल्दी से वो अपने गले में डाला और ऊपर से चादर कर ली। बाहर ज़वार शाह और इसकी बेगम वर्दा शाह अपने दो बेटों के साथ इसके निकलने का इंतज़ार कर रहे थे। आज वर्दा शाह के भाई की बेटी की शादी थी, जो ईमान की बहुत अच्छी दोस्त थी, इसलिए ईमान ने बहुत शौक से कपड़े बनवाए थे और अम्मा की फजूल सी डिमांड के पीछे वो अपना मज़ा ख़राब नहीं कर सकती थी। चले चाचू, हम आ गए हूँ। ईमान अब इनके पास पहुँच चुकी थी। ज़वार शाह ने एक नज़र इसके सरापे पर डाली जो अब मुकम्मल पर्दे में थी। ज़वार शाह के चेहरे पर सुकून आ गया, वरना वरदा से वो इस बारीक दुपट्टे का सुनकर परेशान था कि अगर इसने ज़िद लगा ली कि वही पहनना है तो अम्मा कभी नहीं, कभी ना नहीं करेंगी। आखिर इनकी लाडली पोती थी और जब भी ज़वार शाह इसे डांटने लगते अम्मा जी बीच में आ जाती थी। अम्मा आप इसे बिगाड़ रही हैं, ज़वार शाह कहता। नहीं बिगाड़ती, बिन बाप के बच्ची है। अरे भूल गए हो, इसका बाप ख़ानदान की दुश्मनी की भेंट चढ़ गया था, तो क्या अब इसे हर वक्त डांट पट करके ज़ुहैब शाह की रूह को तकलीफ़ दूँ? अम्मा इस अंदाज से कहती कि ज़वार शाह भी चुप कर जाते और ईमान दिन ब दिन बिगड़ती रही। मलिक हास हारिस बिलाल आपको सर प्रिंसिपल बुला रहे हैं, पीवन ने आकर इतला दी जो अपने दोस्तों के साथ खुश गप्पों में मसरूफ़ था। क्यों, क्या हुआ? मैंने तो कुछ भी नहीं किया, हारिस ने हैरान हैरत से पीवन को देखते हुए कहा। ये तो मुझे नहीं पता, बस आप तशरीफ़ ले आए, पीवन ने कहा। चलो देखते हैं, ओके मैं बात सुनकर आता हूँ, फिर कैफ़े चलते हैं, हारिस ने सबको कहा और ऑफिस में पहुँच गया। जी सर, आपने मुझे बुलाया? हारिस बहुत ही मुअद्दब होकर बैठते हुए पूछने लगा। जी मलिक हारिस बिलाल, आपके बड़े भाई की कॉल आई है कि आपकी सरगर्मियों पर नज़र रखी जाए और उनको आपकी बहुत टेंशन होती है, प्रिंसिपल साहब ने इसे बताया। जी सर, वो तो मुझे यूनी भेजना भी नहीं चाहते थे कि जितना पढ़ लिया है उतना बहुत है, हमने कोई नो, कोई नहीं नौकरियां करवानी, लेकिन ये तो मेरी ज़िद थी कि मुझे पढ़ना है। हारिस ने बहुत मुअद्दब अंदाज में बात की। सारी लड़कियां इसके इस अंदाज पे ही तो मरती थी। जी बस अब अपना ख्याल रखना और ज़रा ऐरे गहरे दोस्तों से बच के रहना, अब तुम जा सकते हो। प्रिंसिपल साहब इसे जाने का कहकर खुद काम में बिजी हो गए और हारिस बाहर दोस्तों के पास आ गया। क्या कहते थे सर? मीर ने पूछा। क्या कहना है, बस वही भाई की कॉल इधर भी पहुंच गई है कि मुझ पे नज़र रखी जाए, हारिस ने दुखी लहजे में कहा। यार वो क्यों करते हैं ऐसा? स्कूल में भी तुम पर पाबंदी थी बाहर निकलने की, फिर कॉलेज में भी यही सख्ती और अब यूनी में भी सब यही सब। यार अब तुम बच्चे तो नहीं रहे ना। अली जो इसका बचपन का दोस्त था फट पड़ा। यार ये तो मुझे भी नहीं पता, बस इतना पता है कि भूख बहुत लगी हुई है और तुम लोग मुझे अभी यहाँ खड़ा खड़ा भूखा मारोगे, हारिस ने पेट पर हाथ रखते हुए कहा। सब हंसने लगे इसकी इस हरकत को देखकर। चलो आओ कुछ खाते हैं, सब निकल गए। ये क्या कर रही हो, चादर क्यों उतार रही हो? वर्दा ने ईमान को चादर उतारते देखा तो पूछने लगी। क्योंकि हमें यह दुपट्टा करना है, ईमान ने एक जाली के दुपट्टे को अपने गले में डालते हुए लापरवाही से कहा। तुम्हारा दिमाग तो नहीं ख़राब हो गया? तुम्हें पता है हमें इसकी इजाज़त नहीं है, वर्दा ने इसको आंखें दिखाते हुए कहा। इजाज़त तो हमें सांस लेने की भी नहीं है, तो क्या वो छोड़ हमने छोड़ी हमने नहीं ना, तो ये कर लेने में भी कुछ नहीं होने वाला। ईमान ये कहती वहाँ से उठकर बाकी लड़कियों में बैठ गई, क्योंकि इसे पता था कि अब वर्दा चाची इतना जलील करेंगी और डांटेंगी कि दुपट्टा उतार कर चादर ही पहननी पड़ेगी, जो कि वो किसी सूरत भी नहीं करने वाली। सब इसके सूट की तारीफ़ कर रही थी और वर्दा दिल ही दिल में इसको कोस रही थी। इसने तो इसका वो बारीक दुपट्टा भी अम्मा को दे दिया था उठाकर, फिर ये कोई और दुपट्टा लेकर आ गई, लेकिन इसे कुछ कह नहीं सकती थी और घर में भी बताने का कोई फ़ायदा नहीं था। ज़वार शाह को बस परेशान ही करना था ये बताकर, इसलिए सिर्फ इसे आंखें ही दिखाती रही, लेकिन ईमान ने भी कोई परवाह नहीं की। अम्मा जी, ईमान अपना रिजल्ट कार्ड हाथ में पकड़े खाना बेगम के रूम में आ चुकी थी। जी बेटा क्या बात है? अम्मा हमारा रिजल्ट आ गया है, हम पास हो गई हूँ, ईमान ने खुशी से कहते हुए इनके गले में बाहें डाल ली। वाह, ये तो बहुत मज़े की खुशी की बात है। अब हमारी धी रानी बारहवीं पास हो गई। पूरे गाँव में कोई तेरे जितना नहीं है पढ़ा हुआ, अम्मा बड़े फ़ख्र से कहने लगी थी। हम अभी मुंशी को बुलाती हूँ और पूरे गाँव में मिठाई बंटवा देती हूँ। ये कहते ही खाना बेगम बाहर निकल कर मुंशी को बुलवाने के लिए अपने मुलाजम को भेज देती है। अम्मा, हमें तुझसे एक और बात भी करनी है। ईमान अब बात करते हुए थोड़ा झिझक रही थी। हाँ बोल बेटा, हम सुन रही हूँ। खाना बेगम इसे प्यार से देखते हुए पूछ रही थी। अम्मा, हमें अब यूनिवर्सिटी में पढ़ना है, आगे बहुत सा पढ़ना है हमें। ईमान आखिर अपनी ख्वाहिश को ज़ुबान पर ले आई। तेरा दिमाग तो नहीं चल गया? हम तुझे कभी भी वहाँ नहीं भेजेंगे। लेकिन अम्मा, हम पढ़ना चाहती हूँ आगे। ईमान की सूरत रोने वाली हो गई थी। इससे पहले भी अम्मा से यही उम्मीद थी। ना बेटा ना, हम तुझे इस घर से कभी भी कहीं दूर नहीं भेजेंगे। तू हमारी आंखों के सामने ही रहेगी। तुझे देखकर हमें सुकून मिलता है। हम अपने सुकून को खुद से कैसे दूर कर दे। अम्मा अब जज्बाती हो रही थी। लेकिन अम्मा, हम पढ़ना चाहती हूँ आगे। क्या हमारे अब्बू अगर ज़िंदा होते तो वो हमें नहीं पढ़ाते आगे? ईमान की आंखों में अब आंसू आ चुके थे। हम तुम्हें किसी हाल में भी वहाँ नहीं भेजेंगे और यही हमारा आखिरी फ़ैसला है। अब तुम जाओ अपने कमरे में। खानम बेगम ने हुक्म दे दिया था। अब और कोई बात वो सुनने वाली नहीं थी। ठीक है, कर लें ज़िद जितनी करनी है। हम भी आपकी पोती हूँ, अच्छे अच्छे तरीके आते हैं हमें अपनी बात मनवाने के। ईमान ने दिल में सोचा और अपने रूम में चली गई। अम्मा, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? ईमान अब यूनिवर्सिटी जाने की ज़िद को लेकर बैठ गई है। ज़वार शाह जिनको वरदा सारे मामले की खबर दे चुकी थी, अब खानम बेगम के पास आया बैठा था। हाँ, कहती है कि पढ़ना है आगे, लेकिन हमने मना कर दिया है। अम्मा ने सुकून से अपनी बात मुकम्मल की। लेकिन अम्मा, वो बात मानने वाली कहाँ है। पहले भी उसने कहा कि मैं ने बारह जमातें करनी है। मैंने उसके लिए ख़ास उस्तानी को रखकर उसकी ये ख्वाहिश पूरी की। लेकिन अम्मा, अब आगे की पढ़ाई बहुत औखी है, वो तो घर में नहीं पढ़ा सकते हम। आप उसको समझा दें। हमारे ख़ानदान में आज तक कोई लड़की यूनिवर्सिटी नहीं गई तो अब ये भी नहीं जाएगी। ज़वार शाह अपनी बात पूरी करके अब उठ खड़ा हुआ था। तो फ़िक्र न कर बेटा, हम इसको समझा लेंगे। अम्मा ने अपने इसी पुरसुकून अंदाज में कहा और पान बनाकर मुंह में रख लिया। नूरी, हमारा खाना लेकर आओ जल्दी से, और ख्याल रहे कि वरदा चाची को नहीं पता चले, वरना वो अम्मा जी को बता देंगे और हमारा बना बनाया खेल बिगड़ जाएगा। ईमान ने नूरी को कहा। ठीक है बीबी जी, मैं अभी लाती हूँ खाना आपके लिए। नूरी खाना लेकर आती है। ईमान खाना खा लेती है। अब जाओ अम्मा से कहो हम रात से कुछ नहीं खाया, और इस अंदाज में कहना कि अम्मा जी दौड़ी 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 इधर चली आए, ठीक है ना, समझ गई तू? और हाँ, कोई चालाकी करने की कोशिश नहीं करना तुम, वरना। ईमान ने दरवाजे पे पहुंची खड़ी नूरी को वार्न किया। नहीं बीबी जी, ऐसा कुछ नहीं होगा। मैं क्यों अपनी जान की दुश्मन बनना है आपके साथ चालाकी करके। नूरी ने आखिरी फ़िक्रा आहिस्ता से कहा था कि वो सुन ना ले। अम्मा जी, वो ईमान बीबी ने रात से कुछ भी नहीं खाया और आपको तो पता है वो जब वो टाइम से खाना नहीं खाती तो इनकी तबीयत ख़राब हो जाती है। नूरी बहुत मस्कीन शक्ल बनाए अम्मा जी के सामने खड़ी थी।
अरे क्यों नहीं खाया उसने खाना और तूने मुझे रात को क्यों नहीं बताया? अम्मा जी अब ईमान के रूम की तरफ चल पड़ी थी और साथ में नूरी को भी डांटती जा रही थी। अरे क्या हो गया है तुझे मेरी बच्ची, चलो उठो खाना खा लो। ईमान अम्मा अब ईमान के सराहने बैठ चुकी थी। नहीं अम्मा, हमें नहीं खाना, हमें मरना है। जब हमारी ख्वाहिश ही पूरी नहीं की जाती इस घर में तो हम यहाँ रहकर क्या करूँगी, हमें अपने अब्बू के पास जाना है। ईमान ने रोना शुरू कर दिया था। अरे नहीं रो मेरी बच्ची, तुझे पता है तेरे आंसू मुझे तकलीफ़ देते हैं। अम्मा ने इसको गले से लगा लिया था। तो फिर आप हमें यूनिवर्सिटी भेज रही हैं क्योंकि आप हमारे आंसू जो नहीं देख सकती। ईमान फ़ौरन से पीछे होकर खुशी से कहने लगी, नहीं हम तुम्हें कहीं नहीं भेजेंगे, ये हमारा अटल फैसला है। अम्मा अभी भी अपने फैसले पर कायम थी। तो ठीक है, फिर हमारा मर जाना ही बेहतर रहेगा। ईमान मुंह बनाकर बैठ गई थी। बेटा ज़िद नहीं लगाओ, हमने आज तक तुम्हारी हर बात पूरी की है, लेकिन ये हम पूरी नहीं कर सकते। अब अम्मा का लहजा नरम था। अम्मा हमको अपनी ये बात भी मनवानी है, बस हमें नहीं पता। ईमान ज़िद लगाकर बैठ गई। कुछ देर पो दादी पोती में बहस चलती रही। आखिर अम्मा कुछ नरम होती दिखाई दे रही थी। लेकिन बेटा तुम्हारे चाचू नहीं मानेंगे। अम्मा अब ज़वार शाह की बात कर रही थी। अम्मा उनको मनाना कौन सा मुश्किल है, आप बस हुक्म कर दें और वह फर्माबरदार बच्चों की तरह आपकी बात मान लेंगे। ईमान को अपने चाचू की फर्माबरदारी का पता था, इसलिए इसको सिर्फ अम्मा को मनाना था, बाकी सबने खुद मान जाना था। ठीक है, मैं बात करती हूँ फिर ज़वार शाह से। अम्मा से अपनी पोती के आंसू नहीं देखे जा सकते थे, इसलिए पिघल गई थी। लेकिन हम तुझे अकेला नहीं भेजेंगे शहर, पता नहीं कैसे कैसे लोग होते हैं वहाँ। अम्मा को अब फिक्र हो रही थी बहुत ज़्यादा। तुम्हारे साथ नूरी भी जाएगी, अम्मा ने अपना फैसला सुनाया। हाँ तो वो तो जाएगी ही, भला अब भला हम इससे खाना बनाया जाएगा तो यही बनाया करेगी ना, ईमान ने खुश होते हुए कहा। ज़वार शाह को अम्मा ने बहुत मुश्किल से मनाया था। वर्दा चाची तो बिल्कुल नहीं चाहती थी कि ईमान घर से बाहर निकले, लेकिन अम्मा के फैसले के सामने ज़वार शाह की नहीं चल सकती तो इसकी क्या चलेगी। ज़वार शाह ने शहर की सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी में इसका एडमिशन करवा दिया था। हॉस्टल में इसको रूम मिल गया था। नूरी भी इसके साथ हॉस्टल ही शिफ्ट हो गई थी। वो आप क्यों परेशान होती हैं, Haris को कुछ नहीं होगा, इसे पढ़ने का शौक़ है तो वो अब क्या मैं इसे घर में कैद करके बिठा दूँ। मलिक आसिम अपनी बुआ को समझा रहा था, जो आज भी Haris को वापस बुलाने की ज़िद कर रही थी, जिसको अब पूरा साल हो चुका था यूनि में पढ़ते हुए। बेटा तो कभी नहीं समझ सकता मेरी हालत, तू जानता है कैसे तेरा बाप दुश्मनी की भेंट चढ़ गया था और फिर इस सदमे में तेरी माँ अम्मा भी नहीं रही। अब मुझे भी यही सदमा जीने नहीं देता बेटा कि कब क्या हो जाए। बुआ की आंखों में मोटे मोटे आंसू चश्मे के पीछे भी देखे जा सकते थे। बुआ आप चुप कर जाए, मैं आज ही शहर जाकर उसका हाल हवाल पूछ आता हूँ। आसम ने इनके आंसू पूंछते हुए कहा। ज़रमीन ज़रमीन, मलिक आसिम अपनी बीवी को आवाज़ लगा रहा था। जी मलिक साहब। ज़रमीन घूंघट में लिपटी इनकी आवाज़ सुनकर वहाँ आ गई थी। आज कुछ Haris की पसंद का बना दो, मैं शहर जा रहा हूँ, उसके लिए लेता जाऊँगा। आसम ने अपनी बीवी को हुक्म दिया। जी मलिक साहब, मैं बना देती हूँ। ज़रमीन किचन में चली गई और मलिक आसिम अपने रूम में तैयार होने के लिए चला गया। यार इस बार हमने न्यू आने वालों को ऐसी ही फूलिंग करनी है जैसी हमारी पिछली दफ़ा हुई थी।
यार जलील हो गए थे हम तो, मीर सबसे कह रहा था। हाँ बिल्कुल, अपना बदला इन बेचारों से पूरा करेंगे। अली भी बोल पड़ा। क्यों Haris, तू क्या कहता है? वसीम ने इसको चुप बैठे देखा तो पूछने लगा। हाँ क्यों नहीं, ज़रूर। Haris ने भी अपनी रजामंदी दे दी थी। Iman ने शहर आते ही अपने रंग ढंग बदलने का फ़ैसला कर लिया था, जो इसने पहले ही सोचा हुआ था। वो अक्सर टीवी में यूनिवर्सिटी में लड़कियों के पहने हुए कपड़े देखती थी। इसे वो अच्छे लगते थे, जिनमें ना मैचिंग की ज़रूरत होती थी और ना ही बड़ी चादर करनी पड़ती थी। कुछ भी पहन लो, जीन्स पहन लो, ऊपर से शर्ट किसी भी रंग की पहन लो और हल्का सा दुपट्टा ले लो। इस वक्त तो वो बैठकर बस ख्वाब देखती थी, लेकिन हकीकत में तो वहाँ गाँव में रहकर ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती थी। अब वो आज़ाद थी। यहाँ ना तो अम्मा जी का हुक्म होगा, ना ही ज़वार चाचा की डांट और ना ही चाची वर्दा की आंखें देखा सकेंगी। इसने हॉस्टल आने के दूसरे दिन ही बाज़ार जाकर सारी शॉपिंग कर ली थी। इसने अपनी पूरी शॉपिंग में एक भी फ़्रॉक नहीं लिया था, जबकि अम्मा इसकी सारी शॉपिंग में फ़्रॉक या सलवार कमीज़ ही लेती थी। वो लड़कियों के कटिंग स्टाइल भी देखती थी, लेकिन इसकी तो अम्मा हमेशा ही चुटिया करवा देती थी और लंबे बाल इसे संभालना भी कितना मुश्किल लगता था, लेकिन फिर अम्मा के डर से बाल कटवा भी नहीं सकती थी। इसे तो हमेशा से शहर की लड़कियों पर रश्क होता था जिनके छोटे छोटे बाल होते हैं और इन्हें तो जुएँ भी नहीं पड़ती थी। अगर पड़ भी जाएँ तो जल्दी से निकल भी जाती होंगी। बाल जो छोटे से होते हैं। Iman अक्सर सोचती थी जब अम्मा इसे अपनी टांगों पर देकर कंघी फेर रही होती, अम्मा तो हमारे बाल कटवा दे, फिर ये जुएं नहीं पड़ेंगी। Iman कहती, खबरदार जो आइंदा तूने ऐसी बात की, सारे गांव की लड़कियों के बाल लंबे लंबे हैं और तू कटवा क्या नमूना लगना चाहती है। अम्मा कहती और Iman की ये ख्वाहिश भी दिल ही दिल में दम तोड़ने लगती। फिर इसे ख्याल आता कि काश इधर से कभी निकल सकूं तो फिर हम भी ऐसे ही फैशन करूंगी। उस्तानी जी, क्या हम शहर नहीं जा सकती? आप भी तो शहर से आती हो। Iman पूछती। हाँ जा सकती हो, लेकिन इसके लिए तुम्हें बहुत मेहनत से पढ़ना पड़ेगा, फिर तुम अच्छे नंबर से पास होकर यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लेना। उस्तानी इसकी हौसला अफजाई करती। तब से Iman ने यूनिवर्सिटी को जानना शुरू कर दिया था। पढ़ाई तो एक तरफ, लेकिन इससे इस गांव से निकलने की और अपनी मर्ज़ी से फैशन करने की जो आज़ादी मिल गई थी, इस पर वो फूले न समा रही थी। अब वो ब्यूटी पार्लर के सामने खड़ी थी। कैसी कटिंग करवानी है आपको? एक प्यारी सी लड़की इससे पूछ रही थी जिसने खुद बालों की स्टेप कटिंग की हुई थी। Iman को वो बहुत प्यारी लग रही थी। इसे तो पता ही नहीं था कि कटिंग के नाम होते हैं, ऐसी जैसी आपने की हुई है। Iman फट से बोली। ठीक है, इस लड़की ने कहा और Iman की खूबसूरत सी कटिंग कर दी। कुछ और भी करवाना है क्या? इस लड़की ने पूछा। और क्या करवाते हैं? Iman ने मासूमियत से पूछा। ये पलकें बनवाते हैं, थ्रेडिंग करवाते हैं। इस लड़की ने Iman की पलकों और फिर इसके चेहरे पे हाथ फेरते हुए कहा। हाँ फिर ये भी बना दो। Iman आराम से बैठ गई। उफ, इतना दर्द हो रहा है हमें। Iman चलाई और उठ खड़ी हुई। तुम रहने दो, हम नहीं बनाएंगे पलकें। Iman ने इसको गुस्से से देखते हुए कहा। लेकिन क्यों, पलकें बनवा कर तुम ज़्यादा प्यारी लगोगी, वो लड़की इसको समझाने लगी। लेकिन हमें नहीं बनवानी, हमें दर्द बर्दाश्त करने की आदत नहीं। तुम अपना बिल बताओ। Iman अभी भी गुस्से में ही खड़ी थी। इस लड़की ने बिल बना बता दिया। Iman ने इसे पैसे दिए और वापस हॉस्टल आ गई। नूरी देख, हम आज ढेर सारी शॉपिंग करके आए हैं। वो इसको एक एक चीज़ खोल कर दिखा रही थी। लेकिन बीबी जी, इसे कपड़े तो नहीं आपने कभी पहने, तो ये क्यों लिए? नूरी इसकी शॉपिंग को देख कर हैरान खड़ी थी। तो क्या हुआ, पहले कभी नहीं पहने तो अब पहन लेंगे, Iman ने चहकते हुए कहा। लेकिन इनके साथ तो दुपट्टे भी छोटे छोटे हैं, नूरी ने दुपट्टा उठाते हुए कहा।
ओहो, तुम भी ना नूरी आज अम्मा बन के खड़ी हो गई हो मेरे सर पर। जाओ मेरे लिए खाना लेकर आओ, ऐसे ही बोलती रहती हो तुम। ईमान ने इसे डांट दिया। नूरी फ़ौरन वहाँ से भाग गई और ईमान बार बार कपड़ों को अपने साथ लगा कर देख रही थी। बीबी जी, ये क्या आपने बाल भी कटवा दिया? नूरी खाना लेकर आई तो ईमान का दुपट्टा उतरा हुआ था, इसने इसके बाल नजर आए। हाँ कटवा दिया, तुम्हें इससे क्या मसला है नूरी? ईमान ने इसे आंखें दिखाते हुए पूछा। नहीं जी, कोई मसला नहीं। नूरी ने खाना इसके सामने रख दिया। आज ईमान का यूनी में पहला दिन था, वो अब यूनी के सामने खड़ी थी। वाह, इतनी बड़ी यूनी हमने तो सिर्फ टीवी में देखी थी, आज सामने है, कहीं हम ख्वाब तो नहीं देख रही। ईमान आंखें फाड़ कर यूनी को देखते हुए खुद से बातें कर रही थी। गेट में एंटर होते ही से एक लड़की और लड़कों की लंबी लाइन नजर आई। वो इस लाइन को देखते हुए आगे बढ़ रही थी जब किसी ने इसका रास्ता रोक लिया था। ए, क्या है तो तुम्हें, हमारा रास्ता क्यों रोका है तुमने? ईमान को इसका रास्ता रोकने वाले को गुस्से से देखते हुए कहा। तुम्हें ये लंबी लाइन नज़र नहीं आ रही क्या? हारिस ने इसको ऊपर से नीचे देखते हुए कहा, जिसने नीली जीन्स के ऊपर ग्रीन रंग की कुर्ती पहनकर नीले ही रंग का छोटा सा दुपट्टा गले में डाला हुआ था। हाँ आ रही है नज़र, तो फिर क्या करूँ मैं? ईमान ने लापरवाही से कहा। तो तुम भी इसमें लग जाओ, इधर ही खड़ी हो जाओ तुम भी। हारिस ने इसे सीने पर हाथ बांधते हुए कहा। क्यों, हम क्यों लगने लगी इस लाइन में? ईमान ने हैरानी से कहा। क्योंकि बाकी सब भी खड़े हैं इसलिए। हारिस ने भी इसी अंदाज में कहा। तो बाकी सब ईमान शाह तो नहीं है जो बाकियों की तरह ईमान शाह भी लाइन में लग जाए? ईमान ने गुस्से से कहा। ओ तो ईमान शाह, आपको बात की समझ क्यों नहीं आ रही? हारिस ने तंग करते हुए कहा। इसमें समझने वाली कौन सी बात है, हमारी समझ तो वैसे भी इतना काम नहीं करती, अम्मा कहती है। ईमान ने लापरवाही से कहा। देखें मिस ईमान, इधर खड़ी हूँ लाइन में, मैं आपका सीनियर हूँ और आपके लिए मेरी बात मानना ज़रूरी है। हूँ सीनियर हो तो क्या सर पे बिठा लूँ तुम्हें? ईमान को हारिस पे इंतहा का गुस्सा आ रहा था जो पहले दिन ही इसका मूड ख़राब कर रहा था। तुम्हें तमीज़ नहीं सिखाई किसी ने इस बार? हारिस ने चलाने वाले अंदाज में कहा। सिखाने की कोशिश तो बहुत की थी अम्मा ने, पर हमने सीखना ज़रूरी नहीं समझा। ईमान ने इत्मीनान से जवाब दिया। हारिस को अब कुछ समझ नहीं आ रहा था कि इससे क्या कहे, इसलिए अपना सर पकड़कर साइड पे बैठ गया। जाओ तुम दो मिनट और इधर खड़ी रही तो तुम तो मेरा दिमाग वैसे ही फट जाएगा। हारिस ने इसे जाने का कहा और ख़ुद अपने बाकी दोस्तों के पास खड़ा हो गया। क्या हुआ इसको, तुमने जाने क्यों दिया? मीर ने पूछा। यार कोई बददिमाग लड़की थी, पता नहीं किधर से उठकर आ गई, तमीज़ तो है नहीं इसमें। हारिस इन्हें सारी बात बता रहा था। चलो छोड़ो इसको, ये जो इतनी लंबी लाइन लगी खड़ी है इसकी फूलिंग करते हैं, मीर ने कहा और फिर सब इन बेचारों की वाट लगाने में लग गए। सुनो, ये थर्ड ईयर आर्ट्स ग्रुप का कमरा कौन सा है? ईमान वहीं खड़ी एक लड़की से पूछ रही थी। इधर से हारिस की भी इस पर नज़र पड़ गई। वो तेज़ तेज़ कदम चलाता इधर ही आ गया। क्या कह रही है ये? हारिस ने लाइबा से पूछा जो इसकी क्लास फेलो थी। ये थर्ड ईयर का रूम पूछ रही है, लाइबा ने इसे बताया। हाँ मैं बता देता हूँ रूम, हारिस ने जल्दी से कहा। लाइबा भी समझ गई थी कि ये इसकी वाट लगाने वाला है, इसलिए चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए वहाँ से खिसक गई। हाँ यहाँ से सीधा जाकर लिफ्ट में जाकर दो रूम छोड़कर।
आपका रूम आ जाएगा। हारिस ने इसे समझा दिया था। ईमान शाह भी इसी रास्ते पर चल पड़ी थी। जो रास्ता इसे बताया गया था, इसके मुताबिक वो अब एक रूम के सामने खड़ी थी। इसने अपना हुलिया दुरुस्त किया, दरवाज़ा खोला ही था कि किसी ने पीछे से धक्का दिया दिया और दरवाजे को बाहर से लॉक लगा दिया। ईमान खुद को संभाल नहीं पाई, औंधे मुँह गिर पड़ी। जब उठी तो इस रूम में बिल्कुल ही अंधेरा था। इसने आगे पीछे हाथ मार हाथ मारने की कोशिश शुरू कर दी और साथ में रोना भी शुरू कर दिया। वो मुश्किल से खड़ी होकर अंदाजे से चलकर दरवाजे तक आई और ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाने लगी। साथ में चीखें भी मार रही थी। इतनी देर हो गई थी, किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। अब वो अपने हवास खोने लगी थी जब किसी ने दरवाज़ा खोलकर इसे संभाल लिया था। ईमान अब तकरीबन डर के मारे बेहोश हो चुकी थी। हारिस इसका दरवाज़ा बंद करके हटा तो इसे पीवन बुलाने आ गया कि आपके भाई आए हुए हैं। हारिस को कुछ भी याद नहीं रहा। जब इसका भाई चला गया तो इसे याद आया, तब वो दौड़ता दौड़ता आया, लेकिन इस वक्त तक ईमान अपना होश खो चुकी थी। अब इसका जिस्म हारिस की बाहों में झूल रहा था। हारिस को होश में लाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ईमान पर तो असर ही नहीं हो रहा था। आखिर इसने तंग आकर इसकी नाक को ज़ोर से बंद किया। ये फार्मूला काम आ गया। ईमान हड़बड़ा कर उठ बैठी। क्या हुआ क्या हुआ? ईमान चलाने लगी। ए, कुछ नहीं हुआ, तुम बेहोश हो गई थी। हारिस ने इसे चलाते देखा तो बोलने लगा, लेकिन हम तुम्हारी बाहों में कैसे आ गए? तुम हमसे ज़बरदस्ती करने की कोशिश की है। ईमान उठकर इसके सामने खड़ी उंगली से वार्न करते हुए कहने लगी, लो जी, मैं भी किस पागल के लिए पड़ गया। हारिस आहिस्ता सा बड़बड़ाया, क्या कहा तुमने? बोलो। ईमान अभी भी इसी हालत में खड़ी थी। तुम बेहोश थे और भला बेहोश लड़की के साथ मैं ज़बरदस्ती कैसे कर सकता हूँ? हारिस ने अजीब से अंदाज में कहा, अच्छा अच्छा, लेकिन हम बेहोश कैसे हो गए और इस कमरे में हम कैसे पहुँच गए? ओ हाँ, ये तो तुमने हमें इस कमरे का बताया था। ईमान ने कुछ सोचने के अंदाज में हारिस को घूरी से लेकर देखते हुए कहा, हाँ मैंने ही बताया था तुम्हें इस कमरे का और फिर तुम्हें अंदर धक्का देकर बाहर से कुंडी भी मैंने ही लगाई थी। बताओ क्या कर लोगी? हारिस ने इत्मीनान से इसे सब बताते हुए अपने हाथ सीने पर बाँध लिए थे और अब इसके जवाब का इंतज़ार कर रहा था। हम देख लेंगे तुम्हें, हमसे पंगा कभी भी नहीं चंगा। ईमान ने कहा और अपना बैग उठाते हुए अपना रूम ढूँढने निकल गई। पहली बार कोई इतनी बददिमाग लड़की देखी है मैंने वैसे अपनी पूरी ज़िंदगी में, हारिस ने दिल में सोचा और अपने डिपार्टमेंट में चला गया। आखिर इधर उधर देख कर ढूंढते ढूंढते वो अपने कमरे में पहुँच ही गई थी। क्लास अब तकरीबन एंड होने वाली थी, लेकिन वो फिर भी मुतमईन थी कि इसका कमरा तो इसे मिल गया, बाकी देखा जाएगा। इसने पहले दिन भी काफ़ी लड़कियों को अपना दोस्त बना लिया था। वो सब शहर लड़कियाँ शहर से थी, इसलिए इन्हें बहुत हैरत हो रही थी कि गाँव की लड़की को शहर में पढ़ने की इजाज़त कैसे मिल गई। वो तो बहुत ज़्यादा ही वहमी टाइप के होते हैं। सीमा ईमान से पूछ रही जब वो इकट्ठी कैंटीन में बैठी वसवसों के साथ इंसाफ कर रही समोसों के साथ इंसाफ कर रही थी। हाँ बहुत ज़्यादा तंग ज़हन वाले होते हैं, ईमान ने समोसा खाते हुए कहा, लेकिन तुम्हारी ड्रेसिंग से तो बिल्कुल नहीं लग रहा कि तुम गाँव की हो और अगर इतने तंग नज़र हैं तो तुम्हें ये ड्रेसिंग करने की इजाज़त कैसे मिल गई? इस बार सना ने अपना नज़रिया बयान किया। इनको कोई पता है कि हम ये फ़ैशन कर रहे हैं और वैसे भी हमारी अम्मा हमसे बहुत प्यार करती हैं, इसलिए हमारी कोई बात भी मना नहीं करती, वरना चाची तो आंखें ही दिखाती रहती थी। ईमान ने इतने मासूम अंदाज से कहा कि सबकी हंसी निकल पड़ी और वो खुद भी हंसने लग पड़ी। शाह साहब, हमने एक बार मुकम्मल तैयारी कर ली है, इस बार मलिक आसिम का छोटा भाई नहीं बचेगा। दिलावर शाह को सारी प्लानिंग के बारे में बता रहा था।
लेकिन तुम लोग इसको कैसे मारोगे? इसके साथ तो चौबीस घंटे गार्ड्स होते हैं, शाह ने हैरानी से पूछा। जी लेकिन वो गार्ड सिर्फ यूनिवर्सिटी के बाहर होते हैं। यूनिवर्सिटी में वो बिल्कुल अकेला होता है। इस बार इसकी यूनिवर्सिटी पे हमला करेंगे और कुछ लूट मार करेंगे ताकि किसी को हम पर शक ना हो। हमने ये कोई कोई दुश्मनी निकाली है और मौका मिलते ही इसको उड़ा देंगे, दिलावर ने अपने चेहरे चेहरे पे मकाराना मुस्कुराहट सजाते हुए कहा। ठीक है, लेकिन इस बार कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। मलिक आसिम की जान इसके भाई में बसती है और इसे ख़त्म कर दिए तो मतलब खुद मलिक आसिम को ख़त्म कर देना है, शाह साहब ने अपनी मूँछों पर हाथ फेरते हुए कहा। ठीक है, अब हम चलते हैं, कुछ दिनों तक ही हम इस प्लान पर अमल करेंगे, दिलावर कहता हुआ निकल गया। अब तुम्हें बताऊंगा मलिक आसिम के अपनों की जुदाई का दुख कितना भयानक होता है, शाह ने दिल में सोचा और अपनी आंख से निकला आंसू साफ करके घर की तरफ चल पड़ा। यार ये सीनियर्स भी ना, इन्होंने तो हमारी जान ही निकाली हुई है, हर टाइम कुछ ना कुछ पंगा डाले रहते हैं, रेहान सना को सब बता रहा था जो कि इसकी कज़न भी थी और इन्होंने वहाँ इकट्ठे ही एडमिशन लिया था। ईमान इसको देखकर पीछे मुड़ने लगी जब सना ने इसको बुलवा लिया कि आ जाओ मेरे साथ बैठ जाओ। नहीं वो हम लड़कों के साथ नहीं बैठेंगे, ईमान ने मुंह बनाते हुए कहा। ओहो यार ईमान क्या हो गया है, यूनी तक पहुंच गई हो लेकिन सोच अभी भी इतनी छोटी सी है, सना ने हाथ से बनाते हुए कहा। क्या मतलब? ईमान को कुछ समझ नहीं आ रही थी। यार देखो यूनी में किसी भी लड़के के साथ बैठने से वो हमें खा नहीं जाएंगे। और करो करो तुम क्या गांव की बनकर ही रहना है तुमने, सना ने इसे तंज़िया नज़र डालते हुए कहा। ये तो हमारी इंसल्ट है कि हमको ये ऐसे कह रही है और हमको अपनी इज्जत बहुत प्यारी है, ईमान ने दिल में सोचा और उधर ही आकर बैठ गई। हाँ अब लगी ना ये यूनी की स्टूडेंट, सना ने इसे फ़ख्र से कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। ईमान भी दिल ही दिल में खुश हो रही थी। अब इसे किसी भी लड़के से नहीं डरना, ये गांव थोड़ी है यहाँ किसी लड़के से बात कर ले कोई तम, तमाशा बन जाता था। ईमान ने दिल में सोचा, फिर चेहरे पे मुस्कुराहट सजा ली। हाँ रेहान तुम क्या बात कर रहे थे सीनियर्स की, क्या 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 किया इन्होंने? अब सना फिर से इनकी तरफ मुतवज्जा हो चुकी थी। यार वो हारिस है ना, इसने आज मुझसे अपने जूते पॉलिश करवाए हैं, मैंने इनकार किया तो कहता फिर तैयार हो जाओ अब सबके जूते पॉलिश करने के लिए। मैंने तो फिर डर के मारे इसके जूते पॉलिश कर दिए, रेहान दुखी लहजे में इसे बता रहा था। ये हारिस कौन है? ईमान को इस लड़के का नाम का नहीं पता था जिसने उस दिन इसको कमरे में बंद किया था। वो जो सामने बैठा दांत निकाल रहा है वही हारिस है, रेहान ने सामने बैठे हारिस की तरफ इशारा करते हुए कहा जो किसी बात पर हंस रहा था। वो ईमान गुस्से में कहती हुई खड़ी हो गई। क्या हो गया तुम्हें? सना इसके गुस्से को देखकर पूछने लगी। इसने तो हमें भी कमरे में बंद कर दिया था। ईमान ने भी गुस्सा सर पे सवार किया हुआ था। अच्छा ये तो सबके साथ ही ऐसा कर चुका है, रेहान ने अफसोस से कहा, लेकिन हम इसको माफ़ नहीं करेंगे, ईमान ने दोबारा वहीं बैठते हुए कहा। क्यों क्या करने वाली हो तुम? सना ने हैरत से इसे देखते हुए पूछा। हम हम तुमको दिखाते हैं अभी, ईमान ये कहते हुए वहां से उठकर हारिस के पास चली जाती है। ओ बददिमाग लड़की, तुम इधर क्या कर रही हो? हारिस इसे देखते ही सवाल किया।
ईमान ने पानी का जग उठाकर सारा पानी इसके ऊपर गिरा दिया। ये सब इतनी जल्दी में हुआ कि खुद ईमान को भी ये नहीं पता चला होगा। ये क्या बदतमीज़ी है? हारिस अपने कपड़ों को साफ़ करता उठ खड़ा हुआ। अच्छा हमने पानी गिराया तो बदतमीज़ी और तुमने जो हमें कमरे में बंद कर दिया वो क्या था? ईमान ने अपनी कमर पे हाथ रखते हुए इसे घूरी लेकर देखते हुए कहा, अच्छा किया था जो भी किया था, हो ही इसी काबिल। हारिस इस पर चला रहा था। तो जो तुम्हारे साथ हमने किया वो भी बहुत अच्छा किया है, तुम भी इसी काबिल हो। ईमान ने इत्मीनान से जवाब दिया। तुम्हें तो मैं देख लूँगा बदतमीज़ लड़की। हारिस इसे वार्न करते हुए वहाँ से निकल गया। हाँ हाँ देख लेना, फिर बदले में हम भी देख लेंगे तुम्हें। सड़ू ईमान ने वहीं खड़े खड़े हाँक लगाई थी। सब तो चुप करके ये तमाशा ही देखते रह गए थे कि आज तक हारिस के साथ किसी ने ऐसा नहीं किया था जो इस दो दिन की आई हुई लड़की ने कर दिया था। चलो ईमान इधर से। अब सना इसको खींचती हुई इधर से ले गई थी। मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं बदतमाग लड़की। हारिस क्लास में बैठा भी इसी को सोचकर गुस्सा कर रहा था। हूँ हमसे पंगा लेता है, हम किसी से डरने वाले नहीं। ईमान अब सना से बात कर रही थी जो इसकी इस हिम्मत पर हैरान बैठी थी। यार मैंने सुना था गांव के लोग बहुत बहादुर होते हैं, आज देख भी लिया। सना इसी अभी तक हैरत से निकल नहीं पा रही थी। अरे ये तो कुछ भी नहीं, अब आगे आगे देखो हम करेंगे क्या। ईमान ने इसको मुस्कुराकर देखते हुए कहा। ठीक है देख लेंगे। सना भी हंसने लगी। आज तो हमको बहुत ही लेट हो गई है, नूरी भी ना खाना भी नहीं बना सकती टाइम से, सारा दिन बस टीवी और बस टीवी और रात को भी बस ड्रामे, हमें भी लेट करवा दी इसने। ईमान अपने मुंह में बड़बड़ाती जा रही थी जब इसका पाँव किसी धागे से लगा और वो इधर ही फिसल गया। ईमान को कुछ होश नहीं रहा, वो वैसे ही औंधे मुँह गिर पड़ी। हई अम्मा अम्मा। ईमान को काफ़ी चोट लग गई थी इसलिए वो अब आहिस्ता से आ करा रही थी। जब ताली बजाता हारिस सामने आकर खड़ा हो गया। हाँ बददिमाग लड़की, कैसा लगा ये? हारिस इसको तंज़न नज़र डालकर पूछने लगा। अच्छा तो ये तुमने किया है? ईमान अब आहिस्ता से उठ खड़ी हुई थी लेकिन दर्द अभी भी हो रहा था। हाँ मैंने ही किया और बहुत मज़ा भी आ रहा है तुम्हें ऐसे देखकर। हारिस ने इत्मीनान से मुस्कुराते हुए कहा। हाँ हाँ मुस्कुरा लो, हम फिर हम भी तुम्हारी ऐसी हालत करके मुस्कुराएंगे। ईमान ने इसे मुस्कुराते देखा तो कहा, अच्छा क्या कर लोगी तुम, मैं कोई तुमसे डरने वाला नहीं हूँ, अपनी धमकियाँ अपने पास रखो। हारिस ने इसकी तरफ उंगली का इशारा करते हुए कहा और निकल गया। तुमसे तो मैं अभी ये हिसाब पूरा कर देती हूँ, ज़्यादा देर क्यों करनी। ईमान ने दिल में सोचा और अपने बैग में हाथ डालकर कलर निकाला जो इसने कल वापसी पर अपने दुपट्टे को करने के लिए लिया था, लेकिन उसे याद नहीं रहा निकालने को, इसलिए अभी से याद आया तो इसने निकाल लिया था। हारिस इसके पीछे से आवाज़ दी, हाँ क्या मसला है, अब माफ़ी मांगनी है, चलो माफ़ किया तुम्हें मैंने। हारिस मुड़ते ही शुरू हो गया, लेकिन अगले ही लम्हे वो मुकम्मल कलर में भीग चुका था। इसने क्रीम कलर की शर्ट पहनी हुई थी जो अब रेड और ब्लू कलर में तब्दील हो चुकी थी। ईमान की तो हंसी नहीं रुक रही थी और हारिस कभी अपनी शर्ट को देखता कभी ईमान को। तुम बददिमाग लड़की, तुम्हें तो मैं आज छोड़ूंगा नहीं। अब ईमान आगे आगे और हारिस इसके पीछे पीछे था। पूरी यूनियन दोनों का तमाशा देख रही थी और सब इसका कलरफुल शर्ट को देखकर हंस रहे थे। ईमान ने तो अपनी पूरी स्पीड रखी दौड़ने की, आखिर अपनी क्लास में पहुंच गई। ये क्या है ईमान शाह, आप भाग क्यों रही हैं? सर ने इसे भाग के आते देख कर पूछने लगी। पीछे से कलर से भरा हारिस भी पहुंच गया था, लेकिन सर को रूम में देखकर पीछे मुड़ गया, लेकिन सर ने इसे देख लिया था और इसको देखकर सर की भी हंसी निकल आई। ईमान शाह, आपने हारिस पर कलर फेंका है? सर ने हंसी दबाते हुए पूछा। ईमान अभी कुछ बोले ही बोलने ही वाली थी कि पीरियड की बेल बज गई और सर खामोशी से निकल गए। यार आज फिर तुमने कोई शरारत की है Haris के साथ? सना ने इसे हैरत से देखते हुए पूछा। हाँ इसने हमको गिरा दिया था तो हमने इस पर कलर फेंक दिया, Iman ने इत्मीनान से जवाब दिया। पूरी क्लास भी इसकी बात सुनकर हंसने लगी। Haris से अब इस तरह की रंग बिरंगी शर्ट में वहाँ नहीं बैठा जाना था, इसलिए वो वापस हॉस्टल आ गया। गुस्से से लाल पीला होता अब वो Iman को सबक सिखाने की प्लानिंग करने लगा था। अरे वो देखो Haris हमारी क्लास की तरफ आ रहा है, ज़रूर Iman की खातिर मदारत करने आ रहा होगा। रेहान और सना टाइम से ही यूनी पहुँच जाते थे, इसलिए अभी वो सिर्फ दो ही आया था। जब जब Haris को इधर आता देखा तो सना और रेहान आपस में बातें बात करने लगे। लेकिन Iman तो अभी आई ही नहीं, सना ने परेशानी से कहा। तो फिर मुझे क्या पता कि वो क्या करने आ रहा है, रेहान ने तब के कहा। कैसे हो रेहान? Haris ने आते ही पूछा। ठीक हूँ, रेहान ने चहकते हुए कहा। डर क्यों रहे हो, मैं तुम्हें खाने नहीं लगा। Haris ने इसे चहकते देखा तो कहने लगा, आज तो Iman के लिए आया हूँ मैं, वैसे किधर बैठती है वो? Haris ने रूम की तरफ देखते हुए रेहान से पूछा। रेहान की तो वैसे Haris को देखकर बोलती बंद हो जाती थी, तो भला अब वो इससे इसकी जगह ना बताया ये बताता ये कैसे हो सकता था। अच्छा ही तो ये सीट है इस बददिमाग लड़की की, Haris ने चहकते हुए कहा और फिर अपना काम पर लग गया। अब अगर तुम दोनों में से किसी ने भी उसे ये बताया तो मैं तुम दोनों के साथ क्या करूँगा ये सोचना भी नहीं होगा, सोचा भी नहीं होगा तुम दोनों ने, Haris ने इन्हें उंगली से वार्न करते हुए कहा। दोनों चुप करके खड़े थे। अपनी इज्जत इंसान के अपने हाथों में होती है, यही सोचकर वो दोनों इसकी हाँ में हाँ मिला रहे थे। और हाँ सना, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि इधर कोई और लड़की नहीं बैठनी चाहिए, Haris ने सना को कहा और निकल गया। अब जब तक Iman नहीं आई सना इस जगह से नहीं हिली कि कोई और ना बैठ जाए। Iman आते ही अपनी जगह पर बैठ गई। थोड़ी देर बाद जब सर ने इससे सवाल पूछा और जवाब दिए के लिए खड़ी होने लगी तो इससे खड़ा नहीं हुआ जा रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे किसी चीज़ के साथ चिमटी हुई है। सर ने बार बार इसे खड़ा होने को कहा लेकिन वो नहीं हुई। आखिर इसकी आंखों में आंसू आगे सर को लगा कि कोई घर का प्रॉब्लम होगा इसलिए दुखी है। इन्होंने कह दिया बैठी रहो, नहीं ज़रूरत उठने की। सर रूम से चले गए। वो खुद को अपनी सीट से छुड़वाने की कोशिश करती रही लेकिन छोड़ा नहीं सकी। आखिर ऊंचा ऊंचा रोने लगी। पूरी क्लास इसकी तरफ मुतवज्जा होगी। क्या हुआ? सब इसके पास आ गए। आखिर सना ने सबको Haris की शरारत के बारे में बता दिया कि इसने एल्फी लगाई है चेयर के ऊपर और हमें दो धमका के गया है। आखिर सब ने मिलकर इसे आहिस्ता आहिस्ता ऊपर किया। कपड़े इसके फट चुके थे लेकिन किसी चीज़ किसी तरह वो चेयर से आज़ाद हो गई। एक लड़की ने अपना अबाया इसे दे दिया, इसने वो पहन लिया लेकिन अब वो Haris को भी छोड़ने वाली नहीं थी। वो इधर से भागती भागती Haris की क्लास में गई और इधर नहीं था। इसने कैंटीन पे देखा, वो उधर भी नहीं था। अचानक इसकी नज़र Haris पर पड़ी जो कॉल पर किसी से बात कर रहा था। इसने इसकी तरफ कदम बढ़ा दिए। Haris कॉल बंद करके वापस आ रहा था जब Iman इसके सामने आ गई। इसने इसकी शर्ट से पकड़कर ज़ोर से इसकी मुट्ठी इसकी शर्ट फाड़ दी। Haris इस हमले के लिए तैयार नहीं था। जब शर्ट फट गई तो वो हैरत से Iman को देख रहा था जो गुस्से में भरी हुई थी। ये क्या कर रही हो तुम? Haris चिल्लाने लगा। अभी तक कुछ नहीं किया, देखो क्या करके दिखाती हूँ, Iman ने कहा और इसके गले से चिमट गई। बचाओ बचाओ, ये मेरी इज्जत लूट रहा है। Haris तो इसकी यह हरकत देखकर हक्का बक्का रह गया। इसको खुद से दूर करने की कोशिश कर रहा था लेकिन वो ज़्यादा ही चिमट रही थी। पूरी यूनी Iman की आवाज़ सुनकर इधर ही इकट्ठी हो गई थी। जब Iman ने देखा कि अब तमाशा बन चुका है तो वो पीछे हटकर बैठकर रोने लगी। किसी ने जाकर प्रिंसिपल को भी बता दिया था। वो भी इधर ही आ गए थे। पूरी यूनी हारिस को अजीब नज़रों से देख रही थी। सर के आते ही वो सर के पास दौड़ता हुआ आ गया। सर, ये लड़की झूठ बोलती है, आप तो मुझे जानते हैं मैं ऐसा नहीं हूँ। सर ने भी इसे गुस्से से देखा और अपने ऑफिस में चले गए। लड़के और लड़कियाँ भी इधर उधर बिखर गए कि क्या क्या मैं चह गोइयाँ करते रहे। ईमान को सना अपने साथ क्लास में ले गई। प्रिंसिपल इसे निकाल देते यूनी से, लेकिन मलक आसिम इनके बहुत अच्छे दोस्त थे, इसलिए इन्होंने सर को बहुत मुश्किल से अपने भाई की बेगुनाही का यकीन दिलाया था। दो दिन में यूनी में सब कुछ नॉर्मल हो गया था। सबको हारिस के किरदार पर यकीन था। ईमान भी यूनी आ रही थी। हारिस ने इसे बाद नहीं बुलाया क्योंकि वो बहुत आगे की सोच रहा था। सुबह हॉस्टल से निकलते ही ईमान को महसूस हुआ जैसे कोई इसका पीछा कर रहा है। इसने मुड़कर देखा पर कोई नज़र नहीं आया। शायद हमारा वहम होगा, ईमान ने सोचा और आगे बढ़ गई। थोड़ी आगे जाकर एक गाड़ी इसके सामने आकर रुकती है। दो आदमी निकलते हैं जो शक्ल और सूरत से बहुत ही खतरनाक लग रहे थे। ईमान ने अपने कदम पीछे करने शुरू कर दिए। इन आदमियों में से एक ने इसको आगे बढ़कर ज़बरदस्ती पकड़ के इसके मुंह पर रुमाल रख दिया। ईमान इधर से ही इस आदमी की बाहों में झूल गई। दूसरे आदमी ने आकर ईमान को उठाया और गाड़ी में डाल दिया। आपका काम हो गया है मलिक साहब, गाड़ी में बैठते ही इनमें से एक आदमी ने किसी को फ़ोन करके बताया। हम इसको इसी हॉस्टल में लेकर जा रहे हैं जो आपके बड़े भाई के जान पहचान वाले हैं। जी आप फ़िक्र ना करें, किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। इस आदमी ने अगले बंदे की बात का जवाब दिया और ठीक है कहकर कॉल बंद कर दी। थोड़ी देर बाद वो एक होटल के सामने रुक चुके थे। होटल के मालिक से पहले ही बात हो चुकी थी। इस आदमी ने ईमान को उठाकर होटल के रूम में एक बेड पर जाकर लटा दिया और बाहर से दरवाज़ा बंद के खुद खुद चला गया। थोड़ी देर बाद जब ईमान को होश आया तो वो रूम में अकेली नहीं थी। हारिस एक चेयर पर बैठकर इसके होश में आने का इंतज़ार कर रहा था। ईमान हक्की बक्की इधर उधर देख रही थी। हाँ होश आ गया तुम्हें? मैं कब से तुम्हारे होश में आने का इंतज़ार कर रहा था जाने मन। हारिस ने इसके करीब बैठते हुए इसके बालों में हाथ फेरते हुए कहा। ईमान वहाँ से हटकर थोड़ी आगे हो गई। ये क्या कर रहे हो तुम हारिस? तुम हमें यहाँ क्यों लेकर आए हो? ईमान अब साथ साथ डर भी रही थी। हारिस ने इसका हाथ पकड़ कर इसे खुद से करीब कर लिया। छोड़ो हमें। ईमान छोड़ने की कोशिश करते हुए छुड़वाने की कोशिश करती हुई साथ साथ चला भी रही थी, लेकिन कोई भी इसको इसको सुनने वाला नहीं था वहाँ। क्यों छोड़ूं मैं तुम्हें? खुद ही तो तुम्हें शौक है मुझसे चिमटने का। मैं तो उस दिन हैरान हो गया कि तुम इतनी बेचैन हो मुझे गले से लगाने के लिए। हारिस ने तंज़न हंसी हंसी और इसे ज़ोर से सीधा करके बेड पर लटा दिया और खुद अपनी शर्ट के बटन उतारने लगा। ये क्या कर रहे हो तुम हारिस? प्लीज़ हमें जाने दो। ईमान उठकर इसके सामने आकर हाथ जोड़े खड़ी थी। मैं तुम्हें जाने ही दूंगा, पर पहले वो इल्ज़ाम तो सच करने दो कि मैं तुम्हारी इज्जत लूट रहा था। हारिस ने इसे बालों से पकड़कर दोबारा बेड पर ज़ोर से धक्का दे दिया था और अब इसके करीब आ चुका था, इसलिए इसे अपनी बाहों में भर लिया था। तुम्हें खुदा का वास्ता है हारिस, हमारे साथ ये नहीं करो। तुम तुम जो कहोगे हम करेंगे, हमें जाने दो। ईमान इसके सामने रो रो कर फरियाद कर रही थी। हारिस अब पीछे हो चुका था। क्या करोगी अब तुम? मेरी इज्जत तो ख़राब कर दी है तुमने। हारिस चेयर पर बैठते हुए अफसोस से कहने लगा।
हम तुमसे सबके सामने माफ़ी मांग लेगा। ईमान उठकर इसके कदमों में बैठ गई थी। हाँ ताकि फिर तुम्हारी इज़्ज़त ख़राब हो जाए। हारिस ने आहिस्ता से दुखी हँसी हँसी। हमें कोई परवाह नहीं है, माफ़ी मांगेंगे सबके सामने। ईमान को अब भी इससे डर लग रहा था, इसलिए किसी तरह इससे बचने के तरीके ढूंढ रही थी। तभी वो माफ़ी मांगने का कह रही थी, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है तुमसे माफ़ी मंगवाने की, तुम जैसी फजूल लड़की की वजह से मैं पहले ही बहुत डिस्टर्ब हो चुका हूँ। हारिस को अभी अचानक से दोबारा गुस्सा आ गया था। इसने ईमान को बालों से पकड़ लिया था। तुम क्या समझती हो मैं तुम्हारी तरह घटिया इंसान हूँ जो तुमसे बदला लेने के लिए इस हद तक गिर जाऊँगा? मैं तुम्हें बस ये जताना चाहता था कि मैं कमज़ोर नहीं हूँ, चाहूँ तो अभी तुम्हारी इज्जत की धज्जियाँ उड़ा दूँ। तुम मेरे रहम व करम पर हो, लेकिन मैं फिर भी ऐसा कुछ नहीं करूँगा। बस आइंदा मेरे सामने कभी ना आना तुम, वरना ये हकीकत मैं कर दूँगा जिसका आज ट्रेलर दिखाया है। हारिस ने इसे बालों से छोड़कर ज़ोर से नीचे धक्का दिया और उठ खड़ा हुआ। अब अपनी हालत को दुरुस्त कर लो और चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें हॉस्टल छोड़ दूंगा। ईमान दर्द और तकलीफ़ से तड़प रही थी। इसके बावजूद भी वो जल्दी से उठ खड़ी हुई और अपना दुपट्टा सही से अपने सर पर लिया और हारिस के पीछे चल पड़ी। हारिस ने इसे हॉस्टल छोड़ दिया था। ईमान बीबी आप इतनी जल्दी आ गई, आज खैर तो है ना? नूरी ने ईमान को आते देखा तो पूछने लगी। हाँ खैर ही है, बस मेरा हमारा दिल नहीं लग रहा था तो हम आ गए। ईमान कहते हुए अपने कमरे में चली गई। कुछ देर लगी इसको इस तकलीफ़ से निकलने में। वो ये सोच के तड़प उठी कि अगर वो इज्जत ख़राब कर देता तो हम क्या करते, अम्मा तो हमें ज़िंदा दफन कर देती। इसी सोच में इसे नींद आ गई। ईमान पूरे हफ्ते बाद आज यूनी आई थी। नूरी को इसने कह दिया था कि यूनी बंद है हफ्ते के लिए तो हम गाँव चलते हैं। फिर नूरी ने खुश होते हुए कहा, कोई ज़रूरत नहीं है गाँव जाने की, और खबरदार जो तुमने वहाँ किसी को बताया कि हम यूनिवर्सिटी नहीं जा रहे। ईमान ने सख्ती से कहा, जी बीबी जी, मैं मैं तो वैसे भी कह रही थी। नूरी को तो इससे डर ही बहुत लगता था, इसलिए चुप कर गई। ईमान यार तुम किधर थी पूरा हफ्ता, तुम नहीं आई? सना ने आते ही गला गिला शुरू कर दिया। हाँ बस हम गाँव गए हुए थे इसलिए नहीं आया। ईमान ने बात को टाला। क्लास में भी वो चुप करके बैठी रही। चलो अब कंटीन पे चलते हैं, सना ने फ्री टाइम में इसे कहा। इधर तो हारिस भी होगा और इसने तो हमें अपने सामने आने से रोका है, इसने दिल में सोचा। फिर फ़ौरन से कह दिया, नहीं हम नहीं जाएंगे, हम तुम तुम हमारी चीज़ इधर ही ले आओ। ईमान ने सना को पैसे पकड़ाते हुए कहा। तुम क्यों नहीं आओगी? सना हैरानी से पूछ रही थी। बस हमारा मूड नहीं है जाने का, ईमान ने दिल ही दिल में हारिस को नफरत से सोचते हुए कहा। अच्छा चलो मैं इधर ही ले आती हूँ चीज़ तुम्हारी, सना कहते हुए निकल गई। पीछे से ईमान हारिस को सोच सोच कर इस पर गुस्सा कर रही थी कि सारी आज़ादी छीन ली इसने हमारी। शुक्र है वो सामने नहीं आई, वरना मुझे तो इसको देख कर मेरा खून खौलने लगता है, बददिमाग लड़की। हारिस ने सना को अकेले ही कैंटीन में देखा तो शुक्र अदा किया, क्योंकि वो आज सुबह इसे आते हुए देख चुका था। जितने दिन वो नहीं आई वो सुकून में रहा, लेकिन आज सुबह इसे आते देख इसका खून खौलने लगा था। इतने में फायरिंग की आवाज़ आई। कुछ डाकू यूनी में दाखिल हो चुके थे। एक डाकू ने माइक में कह दिया कि पूरी यूनिवर्सिटी इधर इकट्ठी हो जाए, वरना हम एक एक को कमरे में आकर मारेंगे। पूरी यूनी बाहर इकट्ठी हो चुकी थी। ईमान को भी सना बाहर लेकर आ गई थी। पूरी यूनी सहम गई थी। जो कुछ भी है निकाल कर हमारे सामने रख दो। सबके पास जो पैसा या मोबाइल थे सब ने निकाल कर इनके सामने रख दिया। डाकुओं ने जानबूझकर दोबारा फायरिंग शुरू कर दी थी। स्टूडेंट्स काफ़ी ज़ख्मी हो चुके थे। अब हारिस बिल्कुल इनके निशाने पर था। गोली अब बंदूक से निकल चुकी थी। इतने में मलक आसम हारिस के सामने आ चुका था।
गोली मलक हासम बिलाल को लग चुकी थी। इससे पहले कि वो नीचे गिरते दो और गोलियाँ इनको लग चुकी थी। डाकुओं का काम हो चुका था। हारिस ना सही आसम सही, अब वो भाग चुके थे। भाई साहब, हारिस ने इनका सर अपनी गोद में रखा हुआ था। भाई साहब, ये क्या हो गया? प्लीज़ आंखें खोले। हासम अभी तक ज़िंदा था। आपको कुछ नहीं होगा, मैं आपको मैं अस्पताल लेकर चलता हूँ। हारिस इनको उठाने की कोशिश कर रहा था जब आसम ने इसका हाथ पकड़ लिया। नहीं मेरे बच्चे, मैं अब नहीं बचूंगा, बस तुम बस मुझसे एक वादा करो। हासम ने इसके हाथ को पकड़ते हुए कहा। जी भाई साहब बताएं, मैं आपके वादे को पूरा करने के लिए अपनी जान भी दे दूंगा। हारिस ने रोते हुए कहा। ये हमला तुम पर हुआ था जो शाह ने करवाया है, लेकिन मुझे किसी ने फ़ोन करके बता दिया था, इसलिए मैं आ गया बीच में। हासम ने अपनी अटकती हुई सांस के साथ कहा। भाई साहब, मैं उनको छोड़ूंगा नहीं। हारिस ने इनसे वादा करते हुए कहा। नहीं, मैं चाहता हूँ इस खून खराबा अब खून खराबा ना हो, बस ये दुश्मनी इधर ही ख़त्म हो जाए, मज़ीद आगे नहीं बढ़े। हासम ने अपनी बात अभी मुकम्मल नहीं की थी जब इसकी सांस ने इनका साथ छोड़ दिया। भाई साहब, भाई हारिस अब आसम को बुला रहा था, इसे झंझोड़ रहा था। उठे भाई, सारी यूनी वहीं इकट्ठी हो चुकी थी। मेरा और रजब मीर और रजब ने आगे बढ़कर हारिस को संभालने की कोशिश की। सब्र करो हारिस, तुम्हारे भाई अब नहीं रहे। मीर ने इसे हौसला देते हुए कहा। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मेरा भाई मुझे छोड़कर नहीं जा सकता। हारिस ने ज़ोर ज़ोर से रोना शुरू कर दिया था। पुलिस को इत्तला मिल चुकी थी, एम्बुलेंस को भी बुलवा लिया गया था। सब हारिस को हौसला दे रहे थे। हारिस को अपने होश खोते महसूस हो रहे थे। हासम ने इसे अपने बच्चों की तरह पाला था, आज तक इसकी हर ख्वाहिश पूरी की थी। वो सिर्फ इसका भाई ही नहीं, बाप भी था। मलक ख़ानदान को इन्फॉर्म कर दिया गया था। कुछ लोग आकर डेड बॉडी को ले गए थे। एक क़यामत मची हुई थी घर में। ज़रमीन सकते में आई हुई थी। अभी इसकी उम्र ही कितनी थी, छोटी सी उम्र में वो शादी करके आसम की ज़िंदगी में आ गई थी। फिर आसम ने इसे जता दिया था कि हारिस इसका बेटा है, इसलिए वो भी अब इसे अपने बच्चों की तरह समझे। ज़रमीन ने हमेशा हासम की बात मानी और अपने बच्चों से भी बढ़कर हासम को बढ़कर हारिस को समझा और आसम इसे हमेशा के लिए छोड़कर चला गया। बुआ भी होश में नहीं थी, थोड़ी थोड़ी देर बाद होश में आती, हासम हासम आसम आसम चलाती, फिर बेहोश हो जाती। पूरी मुलक मलक बरादरी शोक में थी। चंद घंटों बाद हासम का जनाजा पढ़ाकर इसकी तदफीन कर दी गई थी। हारिस ने तदफीन के बाद घर आते ही रोना शुरू कर दिया था। कभी अपनी भाभी को देखता, कभी अपने भतीजों को तो देख कर तड़प उठता। किसी तरह सबको हौसला दिया और इसे खाना खिलाने की कोशिश की, पर एक लुकमा भी अंदर नहीं गया। वो क़यामत की रात भी किसी तरह गुजर गई। दूसरे दिन मलक हारस हारस बिलाल को मलक हासम बिलाल की जगह पगड़ी पहनाकर बिठा दिया गया था। हमेशा से बदला लेना है, पूरी मलक बरादरी की एक ही रट थी। भाई साहब चाहते थे कि अब मज़ीद खून खराबा न हो, इसलिए मुझे किसी से बदला नहीं लेना। हारिस ने दुखी लहजे में कहा। ये क्या कह रहे हो तुम देवर जी, मेरा शौहर क्या इतना बेमोल था कि इसे ख़त्म करने वालों को हम आज़ाद छोड़ दें। ज़रमीन जो सकते में थी, हारिस का ये फ़ैसला सुनकर डेरे पे आ गई। भाभी, ये भाई की आखिरी ख्वाहिश थी कि वो खून खराबा नहीं चाहते। हारिस ने इसे समझाने की कोशिश करते हुए कहा। हम किसी बात को नहीं मानते, अब फैसला पंचायत करेगी। मलक बरादरी ने अब ये डिमांड कर दी थी। पंचायत में दोनों बरादरी को बुला लिया गया था। हारिस ने अपने भाई की आखिरी ख्वाहिश बता दी थी। ठीक है, तुम्हारा भाई खून खराबा नहीं चाहता था, लेकिन इसने बदला लेने से भी तो नहीं रोका था। बदला और भी तरीकों से लिया जा सकता है। मलक बरादरी के एक आदमी ने उठकर अपना नज़रिया पेश किया। क्या कहना चाहते हो तुम? पंचायत के बुजुर्ग ने पूछा। हम चाहते हैं कि शाह अपनी भतीजी।
की शादी Haris से कर दे। इस तरह खून बहा इस तरह खून बहा हो जाएगा। इस बार बुआ बोली थी। नहीं, हम ये हरगिज़ नहीं होने देंगे, खानम बेगम भड़क उठी। लेकिन हम ये करके रहेंगे। बुआ और खानम बेगम अब मैदान में उतर आई थी। आखिर बहुत सोच विचार के बाद पंचायत इस फैसले पर पहुंची कि रिश्तेदारी हो जानी चाहिए, वरना फिर ये सालों से चलती हुई दुश्मनी कभी नहीं ख़त्म होगी। हाँ, हमें आपका ये फैसला मंजूर है। मलक बरादरी इस बात को मानने की हामी भर लेती है। क्यों खानम बेगम, अब फिर एक दफ़ा रीत दोहराई जाएगी। तुम्हारी बरादरी ने मुझे भी उसी उसे ही ऐसे ही Rasmon ki bhent चढ़ाया था और मुझे मार पीट के घर भेज दिया गया था। ना मैं आगे की रही ना पीछे की, सारी उम्र दर गो हो गई। मेरी तो अब ये मेरी तो अब ये बारी तुम्हारी पोती की है। वो भी ऐसे ही तड़पेगी। बुआ ने हकीराना मुस्कुराहट से खानम बेगम को जताया, लेकिन इस बार वो कुछ नहीं कर सकती थी क्योंकि पंचायत का फैसला था। बीबी जी, मुंशी हमें लेने आया है, नूरी ने आकर Iman को पैगाम दिया। क्यों वो, वो क्यों लेने आया है? Iman ने बेड से उठकर हैरानी से पूछा। अम्मा जी ने कहा है कि आप हर हाल में आज घर आ जाएं। मुंशी भी अब कमरे में आ चुका था। लेकिन हम तो अभी फ़ारिग नहीं हैं, हम कैसे आ सकते हैं? Iman ने अपने सर पर दुपट्टे को सेट करते हुए कहा। बीबी जी, ये अम्मा का हुक्म है और हम आपको लिए बिना यहाँ से नहीं जाएंगे। मुंशी ने अदब से सर झुकाए कहा। ठीक है, हम तैयार होकर आता है, तुम हमारा बाहर इंतज़ार करो, Iman ने मुंशी को कहा और ख़ुद जाने की तैयारी करने लगी। Iman तैयार होकर आ गई थी। अब वो घर के लिए निकल चुके थे। ये किसकी शादी हो रही है? इधर इतने मेहमान क्यों आ रहे हैं आए हुए हैं? Iman ने घर आते ही अम्मा से गले लगकर मिलते हुए कहा। तुम्हारी शादी हो रही है, अम्मा ने सपाट चेहरे से बताया। क्या हमारी शादी? हाँ हाँ, आप मजाक कर रही हैं ना? Iman ने कहकहा लगाकर अम्मा की तरफ देखते हुए पूछा। देख Iman, ये कोई मजाक का टाइम नहीं है, हम सच कह रहे हैं। अम्मा का लहजा सख्त था और वो नरम नहीं पड़ना चाहती थी। लेकिन अम्मा, हमारी शादी किससे कर रही हो आप? और अचानक Iman को यकीन नहीं आ रहा था अभी भी, इसलिए बेयकीनी में कह रही थी। मलक Haris मल बिलाल से। अम्मा ने गोया Iman पर बम फोड़ा था। ये क्या ये वही मलक Haris Bilal है जिसका भाई यूनिवर्सिटी में मारा गया था? Iman वैसे तो किसी को नहीं जानती थी, लेकिन यूनी में इसने ये सुना था कि किसी शाह ने हासिम को कत्ल करवाया है, इसलिए अब Iman को गुत्थी सुलझाने में देर नहीं लगी थी कि इस बार Rasmon ki bhent चढ़ने की बारी इसकी थी। हाँ, वही Haris, अम्मा ने सपाट चेहरे से कहा। अम्मा, हम पर इतना जुल्म क्यों कर रही हो? हम मर जाएंगे पर उससे शादी नहीं करेंगे। Iman अब अम्मा के कदमों में गिर कर गिर गई थी। नहीं, तुझे मरने की भी इजाज़त नहीं है और फैसला अब हो चुका है। आज शाम को तेरा निकाह Haris के साथ पढ़ा दिया जाएगा और हम अब तुमसे कोई बहस नहीं करना चाहते। ज़रीना माफ़ी। अम्मा ने अपने दो मुलाजमों को आवाज़ दी। जी अम्मा भी कुछ ही सेकंड में वो हाथ जोड़े इनके सामने खड़ी थी। अमान बीबी को कमरे में लेकर जाओ और इन पर नज़र रखना कि ये कुछ करने की कोशिश ना करे। अम्मा ने Iman का हाथ इनके हाथ में पकड़ाते हुए हुक्म दिया। जी अम्मा भी, इन दोनों ने इकट्ठा कहा। Iman तो अब अपने होश में ही नहीं रही थी। एक सकते किसी हालत में बस वो इधर उधर देख रही थी। वो जानती थी ये रस्म बहुत पुरानी है, यहाँ ऐसे ही कितनी लड़कियां भेंट चढ़ी थी और कुछ दिन बाद वो मार खाकर वापस आ गई।
और सारी ज़िंदगी अपने मैके में किसी और के नाम का तौक पहनकर गुजार दी। हमें नहीं करनी शादी अम्मा। ईमान ने अपना हाथ छोड़ कर छुड़वा कर अम्मा के सीने से लगते हुए कहा, अम्मा हम पर जुल्म नहीं करो अम्मा। ईमान रोते हुए वहीं अम्मा के कदमों में बैठ गई, लेकिन इस बार अम्मा अपने आंसू को दिल में छुपाकर जा, सख्त जान बनी खड़ी थी। ईमान उठ जाओ ये ड्रामा बंद करो, हमें और भी बहुत से काम हैं। अम्मा ने इसे खुद से धक्का देकर पीछे करते हुए कहा और बाहर चली गई। जरीना और माफ़ी इसको ज़बरदस्ती इसके कमरे रूम में लेकर गई और लाल रंग का जोड़ा इसके सामने रख दिया कि अम्मा जी का हुक्म है आप इसको पहन ले। ईमान ने रोती आंखों से इस जोड़े को उठाकर देखा। कितने ख्वाब थे इसके अपनी शादी को लेकर। मेहंदी पे पीले रंग का जोड़ा पहनूंगी, फिर शहर वालों की तरह अपनी फ़ोटो बनवाऊंगी, फिर जब दुल्हन बनूंगी तो फ़ोटो बनवाऊंगी, सना को भी अपनी शादी पर बुलाऊंगी, इससे भी तो पता चले हम कितने बड़े ख़ानदान से हैं, हमारा घर कितना बड़ा और खूबसूरत है। ईमान ने सोचकर ऊंचा ऊंचा रोना शुरू कर दिया। अम्मा को माफ़ी बुला कर ले आई थी। इस बार तो आते ही अम्मा ने इसको एक ज़ोरदार थप्पड़ जड़ दिया था। हमने कहा ना हम जो कह रहे हैं वो करो तुम, अम्मा ने इसको सख्ती से वार्न करते हुए कहा। ईमान तो अपने चेहरे पर पड़े थप्पड़ को ही नहीं भूल पा रही थी। अभी भी इसका हाथ अपने हाथ अपने चेहरे पर था। अम्मा तुमने हम पे हाथ उठाया अपनी लाडो पे। ईमान बेयकीनी से अम्मा को देख रही थी जिनके चेहरे पर कोई तासुफ नहीं था। हाँ हम तुम्हें इससे भी बड़ी सज़ा देंगे अगर तुमने हमारी बात मानकर ये जोड़ा ना पहना तो, अम्मा ने इसे आंखें दिखाते हुए कहा। तुम लोग खुद ही इसका जोड़ा बदल दो और थोड़ा बहुत लाली पाउडर भी कर दो इसका, अम्मा ने इन दोनों को कहा जो सर झुकाए खड़ी थी। जी अम्मा जी हम कर देंगे इसको तैयार। अम्मा के जाते ही माफ़ी और जरीना ने ज़बरदस्ती ईमान का जोड़ा बदल दिया था और साथ में मेकअप भी कर दिया था। ईमान आंसू बहाती रही रहो, लेकिन किसी ने इसकी एक भी ना सुनी। मलक आसिम को मरे हुए छः मंथ हो चुके थे। Haris ने यूनिवर्सिटी छोड़ दी थी। प्रिंसिपल आए भी थे इसको लेने, लेकिन इसने ये कह दिया कि इनकार कर दिया था कि अब मेरा दिल नहीं करता पढ़ने को और वैसे भी अब सारी ज़मीनें और भाई के कारोबार की जिम्मेदारी मुझ पर है, मैं ये सब किसके सहारे छोड़ कर जाऊँ। अब मैं वो Haris नहीं रह गया जो हर फिक्र से आज़ाद था, जिसको बस पैसे से मतलब था कि वह हाथ में आ गया। ये कभी नहीं सोचा था कि कैसे आया। Haris की आंखों से आंसू निकल आया। आज भी अपने भाई की फ़ोटो को सामने रखकर इससे बातें कर रहा था। एक लम्हा भी वो अपने भाई को नहीं भूल सका था। भाई अगर आज आप होते तो मुझे इन हालात में अपनी मर्ज़ी के बगैर शादी ना करनी पड़ती, बल्कि आप खुद मुझे सेहरा पहनाते और मेरी पसंद की दुल्हन कर लेकर आते। अब तो वो लड़की जो मेरे घर आज आ रही है, मैं हमेशा उससे नफ़रत करूँगा, क्योंकि इसे देखकर तो मेरा खून खौलता रहेगा कि वो आपके कातलों की बेटी है। Haris के जिस्म में एक जहर का करंट सा दौड़ गया था। Haris बेटा तुम तैयार हो गए? बुआ इसको कमरे में बुलाने आई खड़ी थी। जी बुआ मैंने तैयार मैंने क्या तैयार होना है, अपने दुश्मनों की बेटी को लेने जा रहा हूँ, कोई अपनी नहीं है वो मेरी जो मैं तैयार होऊंगा। Haris ने गुस्से के अंदाज में कहा। हाँ बेटा वो हमारी दुश्मन की बेटी है और हमारी दुश्मन है वो भी, हम इसे ऐसी सज़ा देंगे कि शाह ख़ानदान तड़प जाएगा। बुआ ने अपने चेहरे पर तमस्खराना मुस्कुराहट सजाते हुए कहा। हाँ बुआ मैंने ये बस नकाह के बोल बोले हैं, बाकी आप जाने और वो जाने। Haris ने अपनी बुआ की ज़ुबान बोलनी शुरू कर दी थी। अब वो एक शरीफ और सुलझा हुआ लड़का नहीं रह गया था। इसके भाई की मौत ने इसे बिल्कुल बदल दिया था। वो सारा दिन वेड़े।
डेरे में बैठता, लोगों के मसले मसाइल सुनता, जिसको सज़ा देनी होती उसको सज़ा सुनाता, फिर अपना कारोबार देखता। अब वो असल वडेरा बन चुका था जो औरत को बस जूती की नोक पर रखना चाहता था। शाबाश बेटा, तुमने हमारा दिल खुश कर दिया। बुआ ने इसको पीछे से थपकी लगाई और वो दोनों चेहरे पर तमस्खुराना मुस्कुराहट सजाते हुए निकल गए। बाहर बारात की तैयारी हो चुकी थी, सब बारात लेकर निकल गए। नकाब पढ़वाया जा चुका था। ईमान शाह अब ईमान मलक बन चुकी थी। रुखसती का टाइम हो चुका था। अम्मा अब अपनी पोती को देख रही थी। अचानक आवाज़ आई, डोली अब उठाने की इजाज़त दी जाए। अम्मा तो तड़प उठी अपनी बेटी की डोली की सूरत में आज जनाजा उठाया जाना था, पर शायद जनाजे से भी बदतर थी यहाँ की हालत। जनाजे में तो रूह परवाज़ हो जाती है और इंसान अपने किए मालों का मालों की सज़ा और जज़ा पाता है, लेकिन इस जनाजे में तो ईमान को उसकी माँ और चाचू के उसकी अम्मा और चाचू के अमाल की सज़ा मिलने वाली थी जो कभी नहीं ख़त्म होनी थी। आज से बीस साल पहले भी एक कत्ल हुआ था जिसमें Haris की बुआ को Rasmon ki bhent चढ़ाकर अम्मा के भाई मुग़ल शाह की दुल्हन बनाकर लाया गया था, लेकिन इस दुल्हन के साथ सलूक जानवरों से भी बदतर किया जाता था। आखिर तंग आकर एक दिन बुआ वो घर छोड़कर अपने भाई के दरवाजे पर बैठ गई। फिर मुग़ल शाह की गैरत जागी और इसने इसको वापस लाने की कोशिश की, लेकिन बदले में मारा गया। फिर इंतकाम की आग भड़की और बुआ के भाई को शाह बुआ के भाई को शाह ख़ानदान ने कत्ल कर दिया, जो कि Haris के वालिद थे। Haris छोटी उम्र में ही यतीम हो गया। Haris की माँ को अपने शौहर की वफ़ात का इतना गम लगा कि वो भी कुछ दिनों में ही अपने शौहर के पास चली ऊपर चली गई। फिर वही गुस्सा और इंतकाम फिर से जाग उठा। मलक ख़ानदान ने ज़ुहैब शाह को धोखे से बुलाकर इसे कत्ल कर दिया। किसी को भी नहीं पता चला कि किसने कत्ल किया, लेकिन आखिरी दिनों में जिस आदमी ने धोखे से ज़ुहैब शाह को बुलाकर कत्ल करवाया था उसने अपना जुर्म मान लिया, जिसकी वजह से ज़वार शाह अपने भाई की मौत का बदला मलक Haris Bilal को कत्ल करवा के लेना चाहता था, लेकिन मलक आसम को किसी ने इतला दे दी थी, जिसकी वजह से वह सामने आ गया। अब अगर दोबारा किसी को कत्ल किया जाता तो शाह ख़ानदान के बेटे कल को फिर बदला लेने मैदान में उतर आते, इसलिए ये रस्म दोबारा दोहराई गई जो आज से बीस साल पहले दोहराई गई थी। ईमान को रोते हुए अम्मा ने आगे बढ़कर डोली में बिठा दिया था। आज तो वर्दा चची भी आंखें नहीं दिखा रही थी, बल्कि फूट फूट कर रो रही थी, क्योंकि वो भी नहीं जानती थी कि ये नाजुक सी लड़की इसके सुहाग को बचाने की इतनी बड़ी कुर्बानी दे रही है। पूरा शाह ख़ानदान गम में डूबा हुआ था। ज़वार शाह भी बार बार अपने आंसू पोंछ रहे थे। अपने भाई को तो खोया ही था, अब इसकी बेटी को भी कुर्बान कर चुका था। किस मुंह से करूँगा मैं तेरा सामना भाई साहब, ज़वार शाह फूट फूट कर रोने लगा था। ईमान अब Haris की हवेली के सामने खड़ी थी। किसी ने भी इसे पकड़कर अंदर लाने की ज़हमत नहीं की थी। Haris गाड़ी से उतरते ही डेरे पे चला गया और बुआ भी उतर के हवेली में दाखिल हो गई थी। मुलाजमों को सख्ती से मना कर दिया था कि ईमान से कोई तल्लुक वास्ता रखने की कोशिश भी किसी ने की तो उठाकर इसे हवेली से बाहर फेंक दिया जाएगा। काफ़ी देर तक वो ऐसे ही हवेली को तकती रही। जब बुआ बाहर निकल आई, ओह महारानी, अब क्या तेरे लिए खास न्योता भिजवाऊं, भेजूं के अंदर आ जा। ईमान ने एक नज़र इनको देखा, फिर अंदर कदम रखने लगी। ठहर जा, एक कड़कदार आवाज़ के साथ इसको बुआ ने रोक दिया। शाजी इधर आ, जल्दी से लकड़ियाँ उठा कर ले आ, इस मनहूस के सामने बिछा दूँ। बुआ ने अपनी नुकरानी को हुक्म दिया और जल्दी से लकड़ियाँ ले आई जो पहले से ही छोटी छोटी बनाकर रखी हुई थी नई दुल्हन के लिए के इस्तकबाल के लिए इसके सामने फैला दी। ईमान ये बस हैरानी से देखती जा रही थी। अब इसके जूते उतार दो, बुआ ने फिर हुक्म दिया। शाजी ने आगे बढ़कर इसके जूते उतार दिए थे। चल अब इस हवेली में तेरा तुम्हारा इस्तकबाल इन लड़कियों इन लड़की लकड़ियों के साथ कर हम करते हैं, बुआ ने हाथ फैलाकर तंज करते हुए कहा। ईमान अब कदम आगे बढ़ा रही थी। इसने जैसे ही पहला कदम रखा लकड़ी में धंसा कांटा इसके पाँव में छुप चुभ गया। आह, एक राह निकली ईमान के मुंह से। चल भी सही अब, बुआ ने इसे गुस्से से कहा। ईमान ने दर्द से कराहते हुए इन्हें देखा जो चेहरे पर गुस्सा लिए इसे ही देख रही थी। देख लड़की, अगर पाँच मिनट के अंदर अंदर तूने इन लड़की लकड़ियों को पार नहीं किया तो आज की रात तुझे हवेली से बाहर ही सोना पड़ेगा। बुआ ने इसको इधर खड़े ही हुक्म सुनाया। अब ईमान के पास कोई चारा नहीं था। इसने जल्दी जल्दी से कदम आगे बढ़ाने शुरू कर दिए। इसे कांटे चुभते रहे लेकिन इसने कोई परवाह नहीं किया। वो मंजिल पार कर चुकी थी। शाजी इसका ये जोड़ा उतार कर इसे काया जोड़ा पहना दो ताकि इसे एहसास होता रहे कि ये मनहूस है। शाजी इसको खींचती हुई एक स्टोर नुमा रूम में ले गई और इसके सारे जेवरात उतार कर इसका लिबास तब्दील कर दिया। ईमान सिर्फ दर्द से कराहती रही। शाजी इसको फिर वापस बुआ के पास लेकर आ गई थी। जब इस करमजली को हारिस के कमरे में छोड़ा। बाकी के हिसाब हम बाद में पूरे करते रहेंगे, बुआ ने शाजी को हुक्म दिया और शाजी इसको लेकर हारिस के रूम में छोड़ आई। हारिस का रूम बहुत खूबसूरत था। नीचे मार्बल लगा हुआ था। ब्लैक कलर का फर्नीचर काफ़ी खूबसूरती से सेट करके रखा हुआ था, लेकिन वहाँ कोई सेज नहीं सजी हुई थी। ईमान दर्द से कराहती हुई वहीं बेड पर बैठ गई। काफ़ी देर तक वो अपने पाँव को देखती रही। हारिस अब रूम में दाखिल हो चुका था। ईमान सर झुका के बैठी थी। तुम इधर क्या कर रही हो मेरे बेड पर? हारिस इसके पास आकर चिल्लाते हुए कहने लगा। इसने इसका हाथ पकड़कर इसे ज़बरदस्ती उठाया। जब ईमान ने अपना चेहरा ऊपर किया तो हारिस को हैरत का धचका लगा क्योंकि वो नहीं जानता था कि ये वही ईमान है। तुम इधर आ तो मतलब तुम ही हो मेरे दुश्मनों की बेटी। अगले ही लम्हे हारिस के चेहरे पर तंज़ियन मुस्कुराहट थी। वैसे तुम्हें तो देखकर पहले ही समझ जाना चाहिए था कि तुम्हारा तल्लुक किसी बहुत ही ख़तरनाक ख़ानदान से होगा, जैसे तुम्हारी वाहियात हरकतें थी। हारिस का अब लहजा एकदम गुस्से से बदल चुका था। तुमसे तो मेरे और बहुत से हिसाब निकल आए। हारिस ने इसके हाथ को ज़ोर से पकड़ कर मरोड़ दिया था। आ एक और दर्द की आहट निकली। प्लीज़ हमें छोड़ दे, हमें बहुत दर्द हो रहा है। ईमान जो हवेली में आने से लेकर अब तक चुप थी अब बोल पड़ी। दर्द? आहा, इसको दर्द कहती हो तुम? अभी तो तुम्हारे साथ जो किया जाना है वो तो तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा। हारिस ने कहका लगाते हुए कहा। ईमान ने इसे एक नज़र देखा, फिर नज़रें झुका ली। पीछे हटो, सोना है मुझे और यहाँ मेरे बेड पर तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है, वहाँ नीचे सो जाओ।
सोओगी तुम, वो भी बगैर किसी बिस्तर और चादर के, तभी मुझे सुकून मिलेगा। Haris ने नीचे की तरफ इशारा करते हुए कहा और इसकी आँखें गुस्से से लाल हो रही थी। ईमान वैसे भी बहुत थकी हुई थी, थक चुकी थी। अब वो मज़ीद इससे बहस नहीं करना चाहती थी क्योंकि वो फिर इसे तकलीफ़ देना शुरू कर देगा। वो चुप करके फ़र्श पर ही लेट गई। Haris को तो बहुत खुशी हो रही थी कि अब ईमान शाह की अकड़ टूटेगी। भरी महफिल में रुसवा किया था इसने मुझे। Haris सोचते सोचते सो गया। ईमान को तो ऐसे सोने की आदत नहीं थी। वो बार बार करवट करवट बदल रही थी पर नींद आने का नाम नहीं ले रही थी। वो महलों में रहने वाली शहज़ादी थी जिसका बिस्तर खूबसूरत से भी खूबसूरत था। हॉस्टल में भी इसके चाचू ने इसे अच्छा बेड और गद्दा ला कर दिया था जिसकी मुंह से निकली हुई हर बात पूरी होती थी। आज वो नीचे अपनी बेबसी का मातम मना रही थी। इनके तो नौकरों को भी अच्छा बिस्तर दिया जाता था और वो किस अज़ियत में पड़ी थी। सोचते सोचते आखिर नींद की वादी इस पर मेहरबान हो गई। सुबह पाँच बजे ही ईमान को उठाने शाज़ी आ गई थी। इतनी सुबह तो मैं वो कभी भी नहीं उठी थी लेकिन इनकार की कोई गुंजाइश नहीं थी इसलिए उठ गई। कपड़े तो इसे अब वही काले पहनने थे। बस मुंह हाथ धोकर नीचे आ गई। आज से सारा किचन का काम तू करेगी, बुआ ने इसे देखकर अपना फैसला सुनाया। लेकिन हमें तो कुछ नहीं आता बनाना। ईमान कुछ देर खामोश रहने के बाद आखिर बोल पड़ी पर इसकी सज़ा भी बुआ ने इसे फ़ौरन दे दी। बुआ ने इसके बालों से पकड़कर इसको घुमा दिया और इतने ज़ोर से धक्का दिया कि वो सीधी दीवार में जा लगी। ज़ुबान चलाती है तू हमारे सामने। बुआ ने अभी फिर दोबारा से इसके बालों से पकड़ लिया था। हमें छोड़ दो, हम करेंगे सारा काम। ईमान गिड़गिड़ा रही थी लेकिन बुआ इसको मज़ीद पकड़ के इसका सर दीवार में मार रही थी। फिर जब गुस्सा ठंडा हो गया तो इसे परे धक्का दे दिया। ऊपर से नीचे उतरता Haris ये सब देख रहा था लेकिन इसे कोई तकलीफ़ नहीं हो रही थी बल्कि दिल में एक सुकून सा उतर रहा था। शाज़ी ने इसको नीचे से उठाकर किचन में जाकर खड़ा कर दिया था। यहाँ ज़रमीन मधानी पर मक्खन निकाल रही थी। ज़रमीन ने इसे देखा तो मुंह मरोड़ कर बाहर निकल गई। शाज़ी ने ईमान के हाथ में इस मधानी की रस्सी पकड़ा दी थी। इसको आगे पीछे करो तो मक्खन निकल आएगा। शाज़ी को इसकी हालत देखकर तरस आ रहा था। ईमान ने जल्दी से वो रस्सी पकड़ ली और आगे पीछे करने लगी। थोड़ी देर तक वो ऐसे ही करती रही। फिर शाज़ी ने इसको रोक दिया और इसे कहा कि अब इस मधानी को थोड़ा सा ऊपर करके देख के मक्खन बना है या नहीं। ईमान ने जल्दी से ऐसा ही किया। मक्खन अब बन चुका था। शाज़ी ने इस मक्खन को निकाल कर एक बर्तन में रख दिया था। क्या चाय लेगी मुझे Haris क्या चाय मिलेगी मुझे? Haris कब से चाय का इंतज़ार कर रहा था जो इसकी भाभी इसको फ़ौरन ला कर दे देती थी। आज वो किचन से ही बाहर निकल गई थी और ईमान को तो वो अभी काम आता ही नहीं था। Haris ने गुस्से से ऊंची आवाज़ में कहा। बुआ जो हुक्के की कश लगा रही थी एक दफ़ा फिर गुस्से से उठ गई और किचन में जाकर ईमान को बालों से पकड़ लिया कि तेरा शौहर बाहर बैठा तेरी बनी चाय का इंतज़ार कर रहा है और तू खड़ी है फ़ारिग। ईमान अब क्या जवाब देती, चुप करके मार सह गई। शाज़ी तू बना जल्दी चाय मलिक साहब के लिए। बुआ ने शाज़ी को हुक्म सुनाकर बाहर Haris के पास बैठ गई। शाज़ी ने कहा चाय बनाकर दे दी। फिर आता आटा गूंद गूंदा और ईमान को भी समझाती रही कि कैसे गूंदना है। फिर जब रोटियां बनाई बनाई तब भी ईमान इधर ही खड़ी रही। इस वक्त मुंशी आ गया था बुआ के पास, वरना पता नहीं ईमान से ही वो ज़बरदस्ती खाना बनवाती। ईमान खाना खा रही थी। वो कल से भूखी थी बेचारी, इसलिए पहले रोती रोटी लेकर खाने बैठ गई जब बुआ ऊपर पहुँच आई और इसके सामने से रोटी उठाकर इसके टुकड़े टुकड़े करके बास्केट में फेंक दिए। ए लड़की, तुझे कोई शर्म है कि शोहर तेरा भूखा बैठा है, तू खाने पे चढ़ी बैठी है। तुझे तो मैं भी खिलाती हूँ खाना। बुआ ने इसके बाल पकड़कर इसे बाहर हाल में धक्का दे दिया और वह सीधा जाके हारिस के कदमों में गिरी। हारिस ने अपने कदम पीछे करके इसको अपने हाथों से खड़ा किया और एक ज़ोरदार थप्पड़ इसे जड़ दिया। ईमान एक मजबूत मर्द के थप्पड़ की ताब न ला सकी और औंधे मुँह नीचे गिर गई। इसके मुँह से खून निकलने लगा, लेकिन यहाँ इसकी किसी को परवाह नहीं थी। हारिस गुस्से से बाहर निकल गया। पीछे से बुआ इसको बस ताने मारती रही कि तेरी वजह से मेरा बच्चा भूखा गया है। ईमान का तो भूख से ही बुरा हाल था। वो बस इसको खाली नज़रों से बार बार देख रही थी। वो मुझे क्या हो गया था, मैंने ईमान पर हाथ उठा दिया, क्या फ़ायदा मुझे मेरी तलीम का। हारिस डेरे पर आ गया था, लेकिन इसका दिमाग बार बार ईमान की तरफ जा रहा था। वो तो बच्ची है, यूनी में भी इसने क्या वो किया वो तो आम सी बात थी। फिर मैंने भी तो इससे बदला ले लिया था और फिर इसके बड़ों से दुश्मनी है मेरी, कोई इससे तो नहीं है दुश्मनी। क्या एक बुआ कम है इस पे जुल्म करने के लिए जो मैं भी पढ़ लिख कर जाहिल बना हुआ हूँ। हारिस अपने किए पर पछता रहा था। ठीक है, मैं उससे कभी मोहब्बत नहीं कर सकता, इंसानियत के नाते उसके ज़ख्मों पर मरहम तो लगा सकता हूँ। हारिस इसी सोच में गुम बैठा था जब मुंशी की पुकार इसे वापस होश में ले आकर आई। हाँ मुंशी, बताओ क्या काम था? हारिस ने अब अपनी सारी तवज्जो मुंशी की तरफ कर ली थी। जी कल जो हमने ट्रैक्टर खरीदा है उसके पैसे मैं दे मैं लग, दिए लगा था तो सोचा आपसे पूछ लूँ, आपको कोई एतराज़ तो नहीं? मुंशी ने मुअद्दब होकर पूछा। नहीं मुझे कोई एतराज़ नहीं, तुम वो पैसे दे दो, हारिस ने मुंशी को कहा और फिर कुछ ज़मीन के कागज़ देखने लग गया। वो सारा दिन मसरूफ़ रहा, लेकिन इसका ख्याल बार बार ईमान की तरफ जाता रहा। बुआ ने इसको वहीं से बालों से पकड़ के उठाया और इसके हाथ में झाड़ू पकड़ा दिया। तुम आज से पूरे घर की सफाई करोगी और फिर पोंछा पोछा भी लगाओगी। बुआ ने इसे हुक्म दिया और अपने तख्त पर जा बैठी। ईमान को तो भूख से ही जान निकल रही थी। दिल कर रहा था कि ऊंचा ऊंचा रोने लग जाए, लेकिन फिर इसे इसे इसकी सज़ा भुगतनी पड़ेगी। आकर पेट पे हाथ रखे इसने झाड़ू देनी शुरू की। कोई दो घंटे इसे झाड़ू पोंछ में लग गए। अब इसकी हालत बिल्कुल गैर हो रही थी। वो बुआ के कदमों में गिर गई। बुआ हमें कुछ खाने को दे दो, तुझे खुदा का वास्ता है। बुआ ने इसकी तरफ देखा और तमस्खराना मुस्कुराहट चेहरे पर सजाई। हम ये तो चाहते थे कि तुम हमसे भीख मांगे, इतनी हालत बदतर बना देंगे तेरी कि तुम मौत भी मांगेगी तो नहीं आया कर आएगी। बुआ ने इसके कदमों को ही कदमों से ही पीछे जोर दे कर नीचे गिरा दिया और शाज़ी को खाने का कह दिया। भूख भी इंसान को कितना मजबूर कर देती है कि किसी के कदमों में गिरना कबूल कर लिया जाता है। शाज़ी ने बुआ के हुक्म पर इसे कल की बासी रोटी और साथ में फीकी सी लस्सी दे दी थी। इसे तो लस्सी मीठी पीने की आदत थी, लेकिन इसने कभी रोटी लस्सी के साथ नहीं खाई थी। इसने सामने तो ट्रे सजती थी।
नाश्ते की, जिसमें लस्सी के साथ जूस भी होता था। पराठा, अंडा, सालन, जाम, अचार। वो गाँव में रहने वाली ईमान हॉस्टल में भी जाकर ये सब नाश्ते में लेती थी और आज किस्मत इसे किधर लेकर आई थी। इसके सामने एक बासी सूखी रोटी पड़ी थी और इसे अपने पेट की आग बुझाने के लिए वो भी सोना लग रही थी। इसने जल्दी जल्दी खाना शुरू कर दिया, कहीं फिर बुआ इससे ये रोटी भी न छीन ले। सारा दिन बुआ ने इससे काम करवाया, एक मिनट भी इसे बैठने नहीं दिया। थोड़ा सा बैठने लगती तो इसे बालों से पकड़कर उठाकर किसी काम में लगा देती। रात को जब सबके खाना खाने के बाद और खुद सुबह की बासी रोटी पानी के साथ खाने के बाद ईमान अपने कमरे में जाने लगी तो बुआ ने इसे रोक लिया कि करम जली, तेरा शौहर अभी तक नहीं आया, तू इसे खाना खिलाया बिन बिने अपने कमरे में अपने शौहर से पहले जाएगी, क्या कोई शर्म है तुझ में? बुआ ने इसको जाते देखा तो तख्त पर बैठे बैठे ही भड़क उठी। ईमान भी चुप करके वापस नीचे ही बैठ गई। काफ़ी देर बाद बुआ अपने कमरे में चली गई, लेकिन इसे धमकी लगा कर गई कि खबरदार जो अपने कमरे में हारिस के आने से पहले गई तो जान निकाल लूँगी तेरी मारी। अब शाजी और ईमान हारिस का इंतज़ार कर रही थी। थोड़ी देर बाद वो घर आ गया। मेरा खाना मेरे कमरे में ले आओ, बगैर किसी का नाम लिए कि कौन ले आया। अपने कमरे में चला गया। ईमान बीबी ये लो खाना तुम ले जाओ। शाजी ने इसे खाने की ट्रे पकड़ाते हुए कहा, नहीं हम नहीं जाएंगे इनके सामने, वो भी मारेंगे हमें। ईमान ने डरते डरते कहा, बीबी जी मेरी बात को समझो, अगर तुम ना लेकर गई तो फिर बुआ तुझे मारेगी। शाजी ने इसको समझाते हुए कहा। आखिर डरते डरते ईमान खाना लेकर ऊपर चली गई। खाना? ईमान ने डरते डरते कहा। हाँ इधर रख दो, हारिस ने इसे नरमी से कहा। ईमान ने खाना इधर बेड पर ही रख दिया और खुद पीछे हटकर खड़ी हो गई। जाओ शाजी को बुला कर ले आओ, हारिस ने इसे कहा और खुद खाना खाने लग गया। ईमान शाजी को बुला कर ले आई। शाजी कोई अच्छा सा गद्दा और चादर निकाल कर इधर फर्श पर बिछा दो, हारिस ने खाना खाते ही इसे कहा। जी मलिक साहब मैं लेकर आती हूँ, शाजी कहते हुए निकल गई। ईमान अभी भी वहीं सर झुका के खड़ी थी। शाजी बिस्तर लेकर आ गई थी। इसने बिस्तर बिछा दिया था और खुद हारिस के बर्तन उठाकर किचन में चली गई थी। ईमान तुम इस बिस्तर पर सो जाओ, इसने ईमान को कहा। नज़र अपनी सेल पे रखी हुई थी। ईमान चुप करके इधर लेट गई। कुछ सुकून महसूस कर रही थी, वरना थके हुए जिस्म के साथ इसे फर्श पर सोना पड़ता था। हारिस ने मेडिसिन वाला डब्बा उठाया और इसके पास आकर बैठ गया। ईमान इसे देखकर उठ बैठी। हारिस ने इसे मुंह पर मेडिसिन लगाई जिधर इसे चोट लगी हुई थी। सो जाओ अब तुम ईमान, मैं तुमसे कभी मोहब्बत नहीं कर सकता, लेकिन तुम पर कभी जुल्म भी नहीं करूँगा, हारिस कहते हुए बेड पर जाकर लेट गया। ईमान को तो जैसे तपती धूप में कोई साया मिल गया था। इसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी। चलो कोई तो होगा जो मेरे ज़ख्मों पर मरहम लगाएगा। जो सलूक वहाँ इसके साथ किया जा रहा था उसके बाद कोई नौकर भी इसे दो लफ्ज़ हमदर्दी का बोल देता तो वो जी उठती, और वो तो इसका शौहर था। ईमान हारिस को सोचने लगी और पुरसुकून नींद सो गई। औरत भी कितनी अजीब मखलूक है। सारा दिन इससे काम करवा लो, सारे जुल्म कर लो, फिर हमदर्दी के दो बोल बोल दो तो वो इसे अपने सारे गम भूल जाती भूल जाते। क्यों शर्मिंदा करते हो ये रस्मी बातें पूछकर? हाल हमारा वही है जो तुमने बना रखा है।
ईमान को फिर कल वाले टाइम पर उठा दिया गया था। इसने किचन में आते ही मदानी डाल दी और इसको आगे पीछे करने लगी। हारिस साहब नीचे आए हैं आ गए हैं। शाज़ी ने आकर ईमान को बताया। इसने जल्दी से चाय चूल्हे पर रख दी। सारा दिन जितना जल्दी दफ, जितनी दफ़ा भी चाय बनी, शाज़ी ने ईमान को अपने साथ खड़ा रखा और इसे चीनी पत्ती की मिक़दार बताती रही, इसलिए अब इसे चाय बनानी आ गई थी। वैसे भी वो कोई कुंद सहन नहीं थी जो बात को समझ न सके। वो जल्दी से चाय कप में डाल कर ले आई। इसने कप हारिस के सामने किया जब बुआ की आवाज़ आई। बेगैरती की इंतहा हो गई, सिर्फ अपने शौहर के लिए चाय लेकर आई, हम तुझे नज़र नहीं आ रहे हैं क्या? ईमान चौंक गई। कल तो बुआ ने चाय नहीं पी थी तो आज ये क्या कह रही हैं? ईमान ने दिल में सोचा और जो कप हारिस को पकड़ाना था वो बुआ के सामने कर दिया। बुआ ने कप ज़ोर से हाथ से पीछे किया। बेशर्म शौहर के आगे से हटाकर हमें देती है। बुआ धाड़ी। ईमान का हाथ जल, जलाती चाय कप समेत नीचे गिरा गई थी। आह एक कराह निकली। ईमान की नज़र हारिस पर पड़ी। हारिस ने नज़र नीचे की हुई थी। ईमान भाग कर किचन में चली गई। शाज़ी ने घड़े से पानी निकाल कर इसके जले हुए हाथ को इस पानी में डाल दिया। कुछ देर बाद ईमान को कुछ सुकून महसूस हो रहा था। शाज़ी ने जाकर हारिस और बुआ को चाय दे दी थी। हारिस नाश्ता करके चला गया था। फिर वही सारे काम बुआ ने इससे करवाया। कोई थोड़ी सी भी गलती होती तो एक आध थप्पड़ लगा देती थी उसको। आखिर रात भी हो गई जिसका ईमान को सारा दिन बेचैनी से इंतज़ार रहा था। हारिस को खाना खिलाने बर्तन समेट कर जब वो वापस आकर लेटी तो हारिस भी इसके पास आ गया। ईमान उठ बैठी। हारिस ने खामोशी से इसका हाथ पकड़ा जो दिन को जल गया था, निशान अब भी बाकी था। हारिस ने खामोशी से इसके निशानों पर क्रीम लगा दी और खामोशी से जाकर बेड पर लेट गया। ईमान के दिल को सुकून सा आ गया, इसलिए नहीं कि ज़ख्म पर दवाई लगी, बल्कि इसलिए कि इसके दर्द को महसूस किया गया। अपनों की चाहतों में मिलावट थी इस कदर तंग आकर दुश्मनों को मनाने चला गया। रोज़ का अब यह मामूल बन चुका था। बुआ ईमान से घर का सारा काम करवाती थी। इसकी गलती न होने के बावजूद भी इसे मारने से बाज़ नहीं आती थी। ईमान को अब किचन का सारा काम शाज़ी सिखा चुकी थी। वो सारा किचन भी संभाल लेती थी और झाड़ू पोंछा भी लगा देती थी। इसने अब हालात से समझौता कर लिया था। अम्मा ने एक दफ़ा दो दफ़ा मुंशी को भेजा था कि हमें ईमान से मिलने की इजाज़त दे दी जाए, लेकिन बुआ ने सख्ती से मना कर दिया। ईमान भी दिल महसूस करके रह गई। आज अम्मा ने फ़ोन किया था। बुआ ने उठाया तो ईमान को बुलाकर इसकी गरम इसकी कमर पर गरम अंगारा रख दिया जो वो हुक्के के लिए लेकर बैठी थी। ईमान की एक ज़ोरदार चीख निकली जिसे पूरी हवेली ने सुना। अम्मा भी इसकी चीख सुन चुकी थी। अब मज़ीद वो बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, इसलिए फ़ोन बंद कर दिया। बुआ ने ईमान का वहीं से धक्का देकर नीचे गिरा दिया था। ईमान दर्द से तड़प रही थी जब हारिस हवेली में दाखिल हुआ। वैसे तो वो रात को ही आता था, लेकिन आज कोई कागज़ लेने लेने थे, इसलिए जल्दी आ गया। इसे तड़पता देखकर वो भी तड़प उठा।
लेकिन बुआ के सामने अपनी कमज़ोरी नहीं दिखाना चाहता था, इसलिए जल्दी से अपने कमरे में चला गया। कागज़ उठाकर वो नज़रें नीची करके ही ईमान के पास से गुजर गया। ईमान जानती थी कि वो नहीं बोलेगा। हर रात वो इसके ज़ख्मों पर खामोशी से मरहम रख देता था। इससे कभी बात नहीं की, इससे ना कभी ये पूछा कि कितना दर्द हुआ, आज क्या गलती की। बस चुपके से इसके पास बैठता और इसको दवाई लगा देता था। लेकिन ईमान को इसकी ये खामोशी भी पसंद आने लगी थी। वो सारा दिन इसे सोचते हुए काम करती रहती थी। बुआ जो भी इसे दर्द देती वो कुछ पल चीख कर चुप कर जाती। इस एहसास के साथ कि Haris मरहम लगा देगा। वो इसको चाहने लगी थी। इसने सोच लिया था कि वो सब तकलीफ़ें बर्दाश्त करती रहेगी, लेकिन ये घर छोड़कर नहीं जाएगी। शाज़ी आकर इसको किचन में ले गई और इसको तसल्ली दी। ईमान अब चुप करके बर्तन धोने में लग गई थी। ज़रमीन ने ईमान को कभी बुलाना पसंद नहीं किया था। इसके दो बेटे समर और उमर थे। उमर की एज पंद्रह साल थी और समर की चौदह साल थी। वो दोनों स्कूल जाते थे। सुबह सुबह ज़रमीन उठने की तकलीफ़ नहीं करती थी, इसलिए ईमान इन दोनों को नाश्ता करवाती थी। वो दोनों ईमान से काफ़ी मायूस हो चुके थे। लेकिन ईमान बुआ और ज़रमीन के सामने इन्हें नहीं बुलाती थी। ज़रमीन की खास मुलाजमा नदी के हाथों इसे पता चल गया था कि आज ईमान को अंगारे से जलाया गया है, इसलिए खुशी खुशी अपने कमरे से बाहर निकल आई थी। ईमान को तड़प को देखकर इसे सुकून मिलता था। आज तो बहुत खुश नज़र आ रही है। तो बुआ ने ज़रमीन का हाथ पकड़ के इसे अपने पास बिठाते हुए पूछा। हाँ बुआ, आज मैं बहुत खुश हूँ। तूने ईमान के साथ जो किया सुनकर मज़ा ही आ गया। ज़रमीन ने चहकते हुए कहा। हाँ वो तो मैं रोज़ ही करती हूँ बुरा, लेकिन बहुत सख्त जान है, इधर से निकलने का नाम ही नहीं ले रही। बुआ ने परेशानी से कहा। हाँ बुआ, अब जल्दी कर इसको निकाल यहाँ से। ज़रमीन ने तो नरमीन ने तो रो रो कर अपनी हालत बुरी बना ली है। अभी दो दिन पहले शहर से वापस आई तो उसे पता चला है कि Haris की शादी हो गई है। बस एक ही रट्टा है कि जल्दी इसको तलाक दिलवाओ। मैंने तो इसे समझाया है कि बुआ इस पर बहुत जुल्म करती हैं, तंग आकर चली जाएगी, पर ये तो जाने का नाम भी नहीं ले रही। ज़रमीन ने गुस्से से किचन की तरफ देखते हुए कहा। ज़रमीन अब तू ही बता क्या करूँ मैं इसके साथ। अब इसको हम तो नहीं भेज सकते वापस, फिर पंचायत के फैसले की खिलाफ वर्जी होगी, इसलिए जुल्म करती हूँ कि खुद तंग आकर चली जाए। फिर जब ये बैठेगी वहाँ Haris के नाम का तौक पहनकर तो ज़िंदगी तो इसकी बर्बाद होगी, साथ में ज़ुहैब शाह की नस्ल भी आगे नहीं बढ़ेगी और ये सदमा खानम बेगम कभी बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। बुआ ने परेशानी में भी चेहरे पर हकीराना मुस्कुराहट सजा ली थी। अच्छा बुआ जी बस करो कुछ, हमसे नरमीन की हालत नहीं देखी जाती। वो तो कह रही है थी मैं इधर ही आ रही हूँ, हमने रोक दिया। नरमीन ने ये तीर तो जान बूझकर फेंका था, फिर बुआ क्या बुआ कहेगी क्यों रोका, बुला लो इधर इसे। और चाल कामयाब भी हो गई। बुआ इसे डांटने लगी कि क्यों रोका, घर में मेहमान आते हैं तो रहमत आती है, इसे अभी फ़ोन करो और कहो कि इधर आ जाए। बुआ ने अपना फ़ैसला सुना दिया था, लेकिन बुआ वो आएगी कैसे, और फिर इसे अब्बा जी इजाज़त भी नहीं देंगे। आप अगर Haris को भेज दें इसे लेने तो अब्बा जी खुशी खुशी इजाज़त दे देंगे, नरमीन भी खुश हो जाएगी।
ज़रमीन ने आखिरी पत्ता भी चल लिया था अपनी चाल का। हाँ ये भी सही कहा तुमने, हम हारिस को कह देंगे, वो ले आएगा इसे। बुआ कहती हुई उठ गई। अब देखना ईमान तू कैसे टिकेगी मेरे घर में। ये हवेली मेरी और मेरी बहन की है, यहाँ कोई और नहीं रह सकती। ज़रमीन ने दिल ही दिल में मुस्कुरा कर ईमान को मुखातिब किया और नदी को चाय का कहकर अपने कमरे में चली गई नरमीन को सारी सूरत हाल बताने। हारिस को एक पल के लिए भी चैन नहीं आ रहा था। इसका ख्याल बार बार ईमान की तरफ जा रहा था। पता नहीं किस हाल में होगी। इसका बस नहीं चल रहा था कि इसके पास चला जाता। अगरचे रिश्ता इन दोनों का सिर्फ खामोशी का ही था, लेकिन शायद अब वो इसे अच्छी लगने लगी थी। लेकिन वो खुद अनजान था इस बात से, इसलिए बार बार दिल की घबराहट की वजह नहीं जान पा रहा था। पता नहीं कब रात होगी। हारिस बार बार घड़ी को देख रहा था। रात को तो वो अपने वक्त पर आता था, लेकिन वो कहते हैं ना, दर्द की रात बहुत लंबी लगती है। आज हारिस को दिन लंबा लग रहा था। आकर रात आ ही गई। हारिस घर के लिए निकल आया। आज ईमान के साथ साथ बुआ भी इसका इंतज़ार कर रही थी। वजह साफ थी। हारिस ने आते ही सलाम किया। बुआ ने जवाब देकर इसको वहीं बिठा लिया। हारिस बेटा, तुम मुझे तुमसे बात करनी है, खाना इधर ही खा लो। जी बुआ बेहतर। हारिस इनकी किसी बात को नहीं टालता था, इसलिए इधर ही बैठ गया। ईमान ने खाना इसको उधर ही दे दिया था, खुद जाकर किचन में बैठ गई। जी अब जी बुआ बोले, बेटा हम चाहते हैं तुम नरमीन को इधर ले आओ, आखिर तुम्हारी होने वाली बीवी है। हारिस के हाथ ये बात सुनकर अचानक रुक गया। क्या हुआ पुत्र, खाना क्यों छोड़ दिया? बुआ ने इसे हैरानी से देखते हुए पूछा। हाँ बुआ कुछ नहीं, बस खाना खा रहा हूँ। कितनी मुश्किल से नवाले अंदर जा रहे थे। क्यों हो रहा था ऐसा? नरमीन इसकी बचपन की मांग थी। इसे कभी भी इससे शादी पर एतराज़ नहीं हुआ था। जब ईमान से शादी की बात छिड़ी थी तो तब भी हारिस ने इन्हें तसल्ली दी थी कि वो ये बदले की शादी है, असल बीवी तो मेरी नरमीन ही बनेगी। तो फिर अब क्यों इसे इसके जिक्र से चिढ़ हो रही थी? चल ठीक है, फिर सुबह तू इसे ले आना, बुआ कहते हुए उठ गई। जी बुआ बेहतर। हारिस बस इतना ही कह सका। बर्तन ईमान को किचन में पकड़ा कर वो ऊपर चला गया। इसे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि इसके साथ क्या हो रहा है। इतने में ईमान भी कमरे में दाखिल हुई तो हारिस की सारी तवज्जो इसी पर हो जाती है। कैसी हो तुम ईमान? हारिस ने इससे काफ़ी दिनों बाद बुलाया था। ठीक है हम, ईमान ने आहिस्ता से कहा। अच्छा वह ज़ख्म दिखाओ अपना, मैं मरहम लगा देता हूँ। हारिस ने नज़रें इधर उधर करते कहा। आज वो सच में इसके लिए तकलीफ़ महसूस कर रहा था। लेकिन वो तो हमारी कमर पर है, तो हम आपको वो ज़ख्म कैसे दिखाएं? ईमान ने मासूमियत से कहा। हारिस को आज इसकी मासूमियत पर बहुत प्यार आ रहा था। मैं आंखें बंद कर लूँगा, हारिस ने प्यार से कहा। तो फिर आप दवाई कैसे लगाओगे? ईमान ने अपना खुले मुंह पर हाथ रखकर कहा। लगा लूँगा, बस तुम वो ज़ख्म दिखाओ। हारिस ने इसे अपने हाथ से पकड़कर मोड़ दिया था। अब इसकी कमर इसके सामने थी। ईमान ने आहिस्ता से कपड़ा ऊपर कर दिया था। हारिस ने आंखें बंद करके अंदाजे से मेडिसिन लगाई तो ईमान की चीख निकल गई, क्योंकि मेडिसिन जब ज़ख्म पर लगती है तो एक दफ़ा बहुत जलन होती है। हारिस ने इसके मुंह पर हाथ रख दिया था। ईमान दर्द की शिद्दत से ही हारिस के गले लग गई। कितने मासूमियत है तुम में ईमान। हारिस के दिल में।
सोचा, लेकिन इसे अपने आप से दूर नहीं किया। शायद वो इसे अपने आप से दूर करना नहीं चाहता था। ईमान को बड़ा महसूस हो रहा था, वो फ़ौरन से पीछे हट गई। हारिस और जल्दी से नीचे अपने बिस्तर पर लेट गई। हारिस भी मुस्कुरा कर सोने के लिए लेट गया था। एक अजीब सा एहसास था, दिल खुशी से झूम रहा था। ईमान किचन में होकर भी हारिस के साथ थी। इसने खुशी जल्दी जल्दी चाय बनाई और बाहर ले आई। हारिस इस वक्त अकेला बैठा हुआ था। इसने ईमान की तरफ नज़र उठाकर देखा तो ईमान के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। हारिस ने जल्दी से नज़रें नीचे करके इधर उधर देखना शुरू कर दिया। इसकी नज़र साइड पे आती बुआ पर पड़ गई थी। क्या मसला है, क्यों मेरे सर पे चढ़ी खड़ी हुई हो और कोई काम नहीं है तुम्हें? हारिस चिल्लाने लगा एक सेकंड के लिए तो ईमान हैरान हुई, लेकिन जब हारिस ने खड़े होकर बुआ को सलाम किया तो इसे सारी बात की समझ आ गई थी। वो वहीं से मुस्कुराती चहकती किचन में चली गई। आज तो बहुत मुस्कुरा रही है बीबी जी आप। शाजी ने इसे बात पे बात मुस्कुराते देखा तो पूछने लगी। बस वैसे ही। ईमान ने इसको अपने दिल की बात बताना ज़रूरी नहीं समझा, क्योंकि वो किसी पर भी एतमाद एतबार करने का रिस्क नहीं ले सकती थी। वो सिर्फ हारिस पे एतबार करती थी, बाकी सबको वो बुआ के साथ मिला हुआ समझती थी। अच्छा ना बताओ, पर एक बात मैं आपको बताने लगी हूँ, वो ज़रा गौर से सुन लें। शाजी ने आहिस्ता से इसके पास आकर कहा कि कोई बाहर से सुन ना ले। कौन सी बात? ईमान ने परेशानी से इसकी तरफ देखते हुए पूछा। वो नरमीन बीबी आ रही हैं, वो हारिस की बचपन की मंग है और ज़रमीन बीबी की छोटी बहन है और बहुत ही अजीब सी तबीयत की हैं। शाजी ने इसे खतरे से आगाह कर दिया। ईमान की सारी मुस्कुराहट गायब हो चुकी थी। वो जल्दी जल्दी नाश्ता बनाने लग गई, लेकिन इसकी सारी तवज्जो इस नरमीन पर थी। पता नहीं अब वो कौन सा अजाब हम पे डालने पड़ने वाला है। तो क्या इसे तो क्या हारिस इससे शादी कर लेगा? ईमान के हाथ के सोचते सोचते रुक गए थे। बीबी जी क्यों रोक दिया हाथ, बच्चों को देर हो जाएगी स्कूल से और फिर आपको मार देंगे। पहले ही इनको बहाना चाहिए। शाजी ने इसके रुके हाथ देखे तो बोलने लगी। ईमान भी सोच से बाहर निकल कर काम करने लग गई थी। आज फिर तू जा रहा है ना इसको लेने? बुआ ने हारिस को हवेली से बाहर निकलते देखा तो पूछने लगी। जी बुआ, मुझे जैसे ही टाइम मिलेगा मैं खाला के घर चक्कर लगा लूँगा और नरमीन को ले आऊँगा। हारिस ने बुआ की तरफ मुँह करके कहा और फिर चला गया। आज तो खास खाना बनेगा, मेरी बहन आ रही है। ज़रमीन ने किचन में आकर ईमान को हुक्म दिया था। ईमान ने नज़रें उठाकर ऊपर देखा जब वो खुद सूखी रोटी खा रही थी। जी हम बना दूंगी, ईमान ने आहिस्ता से कहा। हाँ बनाना तो तुझे पड़ेगा ही, आखिर हारिस की लाडली आ रही है, बहुत मोहब्बत करता है मेरी बहन से हारिस। ज़रमीन इसे जता ये जता रही थी कि वो जो आने वाली लड़की है वो हारिस के लिए बहुत ख़ास है। ईमान के अंदर कुछ टूटा था। इसकी आंखों से आंसू की लड़ी निकली थी जो इसने जल्दी से छुपा लिए थे ताकि ज़रमीन ना देख सके, वरना सौ सौ बातें सुना कर जाएगी। ज़रमीन ने इसे खाने की सारी लिस्ट बता दी थी। इसने सर, हाँ में सर हिला दिया था। हम क्यों रो रही हूँ? इसने हमको पहले दिन ही कह दिया था कि वो हमसे कभी मोहब्बत नहीं करेगा, तो फिर अब हम उससे क्यों कोई उम्मीद लगा रही हूँ? वो हमसे सिर्फ हमदर्दी करता है। ईमान ने ज़रमीन के जाने के बाद रोते हुए सोचा, फिर अपने आंसू पोंछ लिए और काम में लग गई। सलाम खाला। हारिस ने घर में दाखिल होते ही सलाम किया। खाला ने सलाम का जवाब देकर इसे गले से लगा लिया था। कैसा है पुत्र, तो सब ठीक है ना हवेली में? खाला ने बहुत प्यार से पूछा था। जी सब ठीक है, हारिस ने बहुत मुअद्दब अंदाज में कहा। वाह, आज तो बड़े बड़े लोग आए हुए हैं हमारे घर। नरमीन को मुलाजमा के ज़रिए पैगाम मिल चुका था, इसलिए इधर ही चली आई।
हाँ कैसी हो तुम? हारिस ने खड़े होकर इससे हाल पूछा। हम ठीक है, तुम बताओ कैसी हो? नरमीन ने इसका सवाल दोहराया। मैं भी ठीक हूँ, बुआ ने भेजा है तुम्हें ले जाने के लिए। हारिस ने अपने आने की वजह बताई, जो कि नरमीन पहले से जानती थी। तुम लोग बैठो, बातें करो, मैं चाय भेजती हूँ। खाला उठकर चली गई। अच्छा तो बुआ ने भेजा है इसलिए आए हो, वैसे तुम्हारा तुम्हें हमारा ख्याल नहीं है कि हमको आके ले जाओ। नरमीन ने इसको देखते हुए कहा, नहीं ऐसी बात नहीं है, मेरे पास टाइम नहीं होता कहीं निकलने का, तो इसलिए मैं नहीं आ सका। पहले हारिस ने इधर उधर नज़रें करके अपनी बात मुकम्मल की। अच्छा फ़ारिग होते तो डेरे चले जा, जाते, फ़ारिग होते तो डोरे चले आते। नरमीन ने इसके गले में बाहें डालते हुए कहा। हारिस फ़ौरन से पीछे हो गया। तुम आ जाओ, मैं गाड़ी में इंतज़ार कर रहा हूँ। हारिस उल्टे कदमों ही निकल गया। अरे किधर गया, चाय भी नहीं पी इसने तो। खाला ने इसे जाते देखा तो निकल आई। अम्मा इसे जल्दी है, हमने भी तैयारी कर ली है, हम चलती हूँ। नरमीन ने अपनी माँ को गले लगाते हुए कहा। ठीक है बेटा जाओ, फ़ी अमान अल्लाह। हारिस तुम कितने बदल गए हो, नरमीन ने गाड़ी में बैठते हुए गिला किया। कैसे बदल गया हूँ? पहले क्या तुमसे गले लगकर मिला करता था? तुम्हें पता है मुझे ऐसी छिछोरी हरकतें नहीं पसंद, लेकिन तुम तो बदलने वाली नहीं इन हरकतों को। हारिस ये छिछोरी हरकतें तो नहीं है, ये तो हमारा प्यारा है, प्यार है तुम्हारे लिए। नरमीन ने मुंह फुलाकर कहा, लेकिन मुझे ऐसा प्यार नहीं पसंद। आइंदा ये इजहार करने की कोशिश तुम ना करना तो बेहतर है। हारिस ने इसे सख्ती से वार्न किया था। वो और वो मुंह बनाती रह गई। पूरा सफ़र खामोशी में गुजर गया। रात के टाइम वो हवेली पहुंच चुके थे। नरमीन का इस्तकबाल बहुत अच्छे से किया गया था। बुआ इससे बहुत अच्छे अखलाक से मिली थी। नरमीन को तो बस ईमान को देखने का तजस्सुस था, इसलिए हुक्म दिया कि इसे हमारे सामने हाजिर किया जाए। शाज़ी ईमान को लेकर इसके सामने आ गई थी। नरमीन इसे देखकर ही आग बगोला हो रही थी। इसने सादा सा काला जोड़ा पहना हुआ था, फिर भी इसका इसका कुदरती सफ़ेद रंग इसे खूबसूरत बना रहा था। बिल्कुल सादा सी शक्ल और खुद नरमीन ने खुद को हर तरह से मेंटेन किया हुआ था, फिर भी ईमान की सादगी इसे मात दे रही थी। नरमीन ने इसे ज़ोरदार थप्पड़ जड़ दिया। ईमान नीचे गिर गई थी। ले जाओ इस बला को हमारे साथ से दूर, इसका इलाज तो हम सुबह से शुरू करेंगे, नरमीन ने गुस्से से कहा। शाज़ी ईमान को उठाकर किचन में ले गई थी। ईमान के चेहरे पे अभी भी इसके उंगलियों के निशान थे। वो जान चुकी थी कि अब वो इसे मज़ीद दुगना अज़ाब दिया जाएगा, इसलिए खामोशी से अपने काम में लग गई। सारा खाना ज़रमीन के कमरे में लगा दिया था गया था। हारिस को भी बुलाया गया, लेकिन इसने आने से इनकार कर दिया, इसलिए ईमान इसको कमरे में ही खाना देने चली गई थी। फिर वापस आकर ज़रमीन की खिदमत में हाजिर हो गई थी। सबने खाना खा लिया था। सब बर्तन समेटने के बाद ईमान हारिस के बर्तन उठाने चली गई थी। ईमान सुनो, हारिस ने इसे बर्तन उठाकर जाते देखा तो पुकारा। जी, ईमान ने इसकी तरफ देखते हुए कहा, वो मैं तुम्हारे लिए बुआ के सामने नहीं बोल सकता, वरना वो तुम्हें और ज़्यादा सज़ा देती शुरू कर देंगी। फिर तुम्हें मेरे कमरे में भी सोने नहीं देंगी, कहीं भी बाहर नहीं बाहर तुम्हें सुला देंगी। फिर तुम्हें मच्छर भी काटेंगे और तुम इस सब की आदी नहीं हो ना। हारिस ने अपनी असल बात अपनी बात मुकम्मल की। आदी तो हम इस काले कपड़ों के भी नहीं थे, आदी तो हम इस झाड़ू पोंछा के भी नहीं थे, लेकिन आदी हो गए हैं तो ये तो ये वो ये भी कर लेते लेती थी, तो इन सब के भी आदी हो जाते। ईमान ने चेहरे पर हल्की हल्की मुस्कुराहट सजा के कहा, वाह तुम्हें तो बड़ी बड़ी बातें करना भी आ गई हैं। तुम वही ईमान शाह हो ना जो पागल सी थी। हारिस ने इसे प्यार से देखते हुए कहा।
ईमान शाह नहीं, ईमान हारिस हारिस मलिक हूँ। ईमान ये कहती बर्तन उठाती जल्दी से निकल गई और हारिस इसको जाती देखकर मुस्कुरा पड़ा। ईमान किचन में बर्तन लेकर आ गई थी। बर्तन धोते धोते भी इसका ध्यान हारिस पर था। इसका तसव्वुर ही इसे हर तकलीफ़ से दूर कर देता था। ज़रूरी नहीं इश्क में बाहों का सहारा ले, जी भर के महसूस कर लेना भी मोहब्बत है। काम ख़त्म करके कमरे में गई थी तो हारिस सो चुका था। सारा दिन काम का बर्डन और फिर इतना लंबा सफ़र तय करके आया था।
ईमान भी आते ही सो गई। वो भी सारा दिन की थकी हुई थी। सुबह तो सब कुछ नॉर्मल रहा। सबको नाश्ता करवा के वो भी फारिग हुई थी जब नरमीन उठी थी। नरमीन बीबी के लिए नाश्ता लेकर जाओ, नदी ने इसे आकर कहा था। अलबत्ता पहले नदी सारे काम करती थी ज़मीन के और शाजी किचन का काम संभाल लेती थी, लेकिन ईमान के आने के बाद बुआ ने सबको ही फ्री कर दिया था और वो बस बैठ कर खाती थी और ईमान सारा दिन काम करती थी। ठीक है, मैं ले आती हूँ, ईमान ने कहकर बर्तन सेट किए। लस्सी, जूस, पराठा, अंडा, सालन, अचार सब कुछ इसने एक ट्रे में सेट कर दिया था। नाश्ता ईमान ने जाकर कमरे में रख दिया था और खुद वापस आने लगी जब नरमीन की आवाज़ पर वो कहीं रुक गई। तुम्हें तमीज़ नहीं सिखाई किसी ने कि नाश्ते के साथ पानी भी रखते हैं? पोहड़ औरत नरमीन इसके सर पर पहुंच गई थी। जी वो मैं अभी लाती हूँ, ईमान ने तमीज़ से कहा। ज़ुबान चलाती है हमारे सामने तुम। नरमीन ने इसे बालों से पकड़ लिया था। नहीं, हम तो बस इतना कह रहे थे कि हम पानी लेकर आते हैं। ईमान ने अपनी सफाई देनी चाहिए जब नरमीन ने इसे ज़ोर का धक्का दिया था और वो वहीं पड़े बेड पर रखे हुए खाने में से खाने में इसका मुंह लग गया। सालन इसकी आंखों पर पड़ गया था। मेरा नाश्ता भी ख़राब कर दिया तुमने, मनहूस। नरमीन ने इसे फिर से बालों से पकड़कर खड़ा कर लिया। ईमान को आंखों में बहुत जलन हो रही थी। हमें छोड़ दो, हमने जानबूझकर नहीं किया ये, ईमान ने रोते हुए इसे कहा। लेकिन इसे कहाँ तरस आने वाला था। इसने इसको इतनी तेज़ रफ्तार से धक्का दिया कि वो दो फीट आगे जाकर फर्श पर गिरी। इसे काफ़ी चोट लग चुकी थी, लेकिन इसको इस चोट से ज़्यादा आंखों की जलन की पड़ गई थी। इसने जल्दी से जाकर मुंह धोया, लेकिन इसे फिर भी कोई आराम नहीं आ रहा था। फिर शाजी ने इसको मक्खन उठा कर दिया जो इसने आंखों पर लगाया, फिर कुछ आराम महसूस हुआ रहा था। जब बुआ वहाँ चलाती हुई आ गई कि मेहमान अभी तक भूखी बैठी है और तुम बातों में लगी खड़ी हो। नरमीन ने जाकर बुआ को कह दिया था कि मैं अभी तक भूखी बैठी हूँ। बुआ ने आकर इसको डंडे से मारना शुरू कर दिया। ईमान चुप करके दर्द पीती रही। वो जानती थी कि रोएगी तो वो पिटेगी। नरमीन भी किचन में आकर ये सारा तमाशा देख रही थी। वो दिल ही दिल में खुश हो रही थी कि अब ज़रा टिक कर दिखाए इधर। जब बुआ के हाथ लग थक गए इसने तब बस की। ईमान को बहुत दर्द हो रहा था। इसके पूरे जिस्म पर निशान पड़ गए थे। शाजी, नरमीन का नाश्ता बना दो। बुआ ने शाजी को हुक्म दिया और खुद बाहर निकल गई। नरमीन भी जरमीन के कमरे में चली गई इसे सारी स्टोरी सुनाने। फिर दोनों मिलकर खूब हंसी। ईमान से तो हिला भी नहीं जा रहा था। वो इधर ही नीचे बैठ के खाना भी अभी इसने नहीं खाया था। बुआ को इस पर ज़रा भी तरस नहीं आ रहा था। कुछ देर बाद ही इसको चलाती किचन में आ गई कि अभी तक सफाई क्यों नहीं शुरू की। ईमान के जिस्म से तारी ताकत तो निचोड़ ली गई थी। वो अब कैसे हरकत करती। वो वहीं बेसुध बैठी रही जब बुआ ने इसको बालों से पकड़कर बाहर निकाल दिया किचन से और हाथ में झाड़ू पोछा पकड़ा दिया। इस पर जुल्म की इंतहा इसलिए कर रही थी ताकि वो ये घर छोड़कर खुद ही भाग जाए और पंचायत में हमें कुछ ना कह सके। ईमान चलती रेंगती झाड़ू देती देने लगी। नरमीन को इसकी हालत देखकर मज़ा आ रहा था। किसी तरह इसने सारा काम मुकम्मल कर लिया था। अब दोपहर का खाना भी इसी ने बनाना था। अपनी भूख तो इसकी दर्द की वजह से मर गई थी। शाजी, तुमने अगर ईमान की थोड़ी सी भी मदद की तो हम तुम्हें ज़िंदा ज़मीन में गाड़ देंगे। बुआ ने शाजी को अपने कमरे में बुला लिया था। ईमान ने दर्द और तकलीफ़ में ही सारा खाना बनाया, फिर सबको खिलाकर बर्तन धोए। रात को हारिस जब आया तो इसका दिल कर रहा था कि फूट फूट कर रोए, पर वो ऐसा भी नहीं कर सकती थी। सब्र के घूंट पी गई। ईमान जाओ, तुम्हें जरमीन बुला रही। नरमीन ने किचन में आकर ईमान को कहा, जब वो हारिस का खाना ट्रे में सेट कर रही थी। ईमान खामोशी से वहाँ से चली गई। नरमीन के कमरे में जरमीन के कमरे में, क्योंकि वो जानती थी हारिस तो भूख बर्दाश्त कर लेगा, लेकिन दो, वो दो मिनट जरमीन के पास देर से गई तो समझो एक अजाब नाजिल हो जाएगा। नरमीन ने इसके जाते ही बहुत ज़्यादा नमक सालन में डाल दिया और खीर में बहुत ज़्यादा चीनी डाल दी, जो अब खाने के काबिल भी नहीं रही थी। हमने, आपने हमको बुलाया, ईमान ने जरमीन के कमरे में जाकर कहा हाँ और मेरी टांगें दबा दो। जरमीन ने इसके हुक्म दिया। ईमान चुप करके इसकी टांगें दबाने लग गई। थोड़ी देर बाद नरमीन ने ज़मीन को इशारा कर दिया कि अब इसको भेज दो, जाओ हारिस को खाना दे लो, हम सोने लगे हैं। जरमीन ने इसे जाने की इजाज़त दे दी थी। ईमान इतनी देर लगा दी तुमने खाना लगा लाने में मुझे बहुत भूख लगी थी। हारिस ने इसे आते देखा तो कहना शुरू कर दिया। वो जरमीन भाभी ने बुला लिया था, उनकी टांगें दबा रही थी। ईमान ने आहिस्ता से कहा अच्छा कहकर हारिस ने खाना शुरू कर दिया। पहला ही लुकमा इसे जहर लग रहा था, इसने फ़ौरन मुँह से निकाल दिया और खांसना शुरू कर दिया। क्या हुआ हारिस के लिए पानी? ईमान ने इसके हाथ से पानी का गिलास पकड़ा दिया था। हारिस ने एक ही सांस में सारा पानी पी लिया। ईमान, इतना नमक भला कौन डालता है खाने में? हारिस ने बेजारी से इसे देखते हुए कहा, नमक ज़्यादा है खाने में, लेकिन बाकी सबने तो भी यही खाया है, किसी ने कोई बात नहीं की। ईमान ने जल्दी से एक लुकमा लिया और इसका लुकमा बाहर निकल गया। हारिस, हमें नहीं पता इसमें इतना नमक कैसे आ गया। हमने अगर इतना ही नमक डाला था तो फिर बुआ और नरमीन ने हमें कुछ कहा क्यों नहीं? वो तो छोटी सी बात पर हमारी जान के दुश्मन बन जाती हैं। ईमान ने जल्दी जल्दी अपनी बात मुकम्मल की। अच्छा छोड़ो, तुम मैं ये खीर खा लेता हूँ। हारिस ने इसे परेशान देखा तो तसल्ली देकर खीर खाने लगा। इसका एक चम्मच ही डाला था कि वो भी मुँह से निकल गई। अब क्या हुआ? ईमान ने भी फिक्र ईमान ने फिक्रमंदी से पूछा। इसमें चीनी बहुत ज़्यादा है, हारिस ने मुंह बनाकर कहा। लेकिन हमने तो ठीक बनाई थी, ये कैसे हो गया? हमें नहीं पता, ईमान ने मासूमियत से कहा। इसके साथ भी अजीब हो रहा था। पहले सारा दिन मार खाती रही, अब रात को इसके महबूब को इसका खाना पसंद नहीं आ रहा था। लेकिन मुझे सब पता चल गया है, तुम्हारा कोई कसूर नहीं है, ये सब नरमीन ने किया होगा। हारिस को इसकी फितरत का पता था। हाँ हो सकता है ये, क्योंकि जब हम आपके लिए ट्रे सजा खड़े थे तो वही किचन में आई थी और हमें बाहर भेज दिया था। हाँ चलो अब फिर मेरी डांट सुनने के लिए तैयार हो जाओ, हारिस ने मुस्कुरा कर कहा। क्या मतलब है, आप भी हमें डांटेंगे? अब ईमान ने अपनी बड़ी बड़ी आंखों से इसे देखते हुए कहा। हाँ बिल्कुल, और तुमने भी मेरे सामने हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाना है ताकि जो बाहर खड़ी तमाशे का इंतज़ार कर रही हैं उनके दिल को तसल्ली मिल जाए। हारिस के चेहरे पर भरपूर मुस्कुराहट थी जिसमें ईमान खो सी गई थी। बदतमीज़, तुम्हें खाना बनाना नहीं आता, पोहड़ औरत क्या करती हो सारा दिन तुम, आराम फरमाती हो सारा दिन तुम। और और हारिस को अब कोई बात नहीं मिल रही थी इसलिए वो पर ही अटक गया। और ये कि तुम जैसी बेवकूफ़ बीवी से पता नहीं कब जान छूटेगी, ईमान ने आहिस्ता से इसे सबक दिया था। हाँ और तुम जैसी घटिया औरत से पता नहीं कब जान छूटेगी, हारिस ऊंची आवाज़ में चिल्लाते हुए बोल रहा था, जिसको बाहर कान लगाए खड़ी जरमीन और नरमीन बहुत खुश होकर सुन रही थी। प्लीज़ हमको माफ़ कर दो, हमसे गलती हो गई। अब ईमान गिड़गिड़ाने की एक्टिंग कर रही थी जब हारिस बार बार इसे आके दिखा रहा था कि शुरू करो, मैं तो तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा। हारिस ने ज़ोर से बैठ के साइड टेबल को आगे पीछे किया ताकि ऐसा लगे कि ईमान मार खा रही है। नरमीन और जरमीन तो बाहर बैठी खुशी से पागल हो रही थी। कमरे में बैठी ईमान हंस हंस के पागल हो रही थी। हारिस बस इसे ऐसे ही चुप करके देखता रहा। कितने दिनों बाद ईमान खुल के हंसी थी। काफ़ी दिन।
काफ़ी देर हंसने के बाद ईमान ने इसको देखा जो अभी भी इसे टकटकी बांधे देख बाँध कर देख रहा था। क्या हुआ हारिस? ईमान ने इसके सामने हाथ हिला कर कहा। हाँ कुछ नहीं, अभी हारिस हारिस होश में आया गया था। अच्छा अब आप भूखे सोएँगे? ईमान ने इसको फ़िक्रमंदी से देखते हुए पूछा। या फिर मैं बना लाऊं? नहीं तुम नहीं बनाओ, अब मैं बाहर जाकर किसी होटल से लेकर आता हूँ, फिर दोनों मिलकर खाएँगे। हारिस ने पीछे मुड़कर चाबी उठाई गाड़ी की। ईमान ने बर्तन उठाकर जाकर किचन में रख दिए थे। नरमीन और जरमीन के कमरे का दरवाज़ा अब बंद हो चुका था। ईमान ने वहीं ट्रे साफ करके दो प्लेटें उठाकर कमरे में जाकर हारिस का इंतज़ार करने लगी। थोड़ी देर में ही हारिस खाना लेकर आ गया था। ईमान और तो कुछ नहीं मिला, तुम्हें तो पता है गाँव में सब जल्दी सो जाते हैं, ये एक ढाबा खुला हुआ था, वहाँ से दाल और रोटी लेकर आया हूँ। ईमान की तो ताज़ा ताज़ा रोटी और दाल की खुशबू से ही भूख की सुबह की सोई हुई भूख जाग गई थी। इसने जल्दी से पैकेट खोल कर रोटी सालन रोटी निकाली और सालन भी दो प्लेटों में निकाल डाल दिया। कितने दिनों बाद वो सालन रोटी खा रही थी, ये सोच कर ईमान की आँखों में आँसू आ गए थे। अरे तुम रो क्यों क्यों रही हो? हारिस ने इसकी आँखों में आँसू देखे तो फिक्रमंदी से पूछने लगा। वो आज हम बहुत दिन बाद सालन के साथ रोटी खा रहे हैं तो खुशी से पानी आ गया आँखों में। ईमान ने आँसू साफ करते हुए कहा। क्या मतलब तुम रोटी सालन के साथ नहीं खाती? हारिस को इसकी बात सुनकर हैरानी हो रही थी। नहीं बुआ, हमको फीकी लस्सी या पानी से एक दिन की बासी रोटी देती है। ईमान ने रोटी का नवाला तोड़कर मुँह में डालते हुए मासूमियत से कहा। अच्छा अब से तुम रात को मेरे साथ ही खाया करोगी और सुबह के टाइम के लिए मैं तुम्हारे लिए डबल रोटी लाकर रख दूँगा, वो खाली खाली करना। हारिस ने अब खुद एक नवाला तोड़कर इसके मुँह में डालते हुए प्यार से कहा। ईमान आज बहुत खुश बैठी थी। इसने हाँ में सर हिला दिया था और फिर अपने हाथ से बनाया हुआ नवाला हारिस के मुँह में डाल दिया। दोनों ने आज दोनों ने पहली बार इतनी बातें की थी और साथ में खाना भी इकट्ठा खाया था। खाना खाना ख़त्म हो गया था। ईमान बर्तन उठाकर किचन में धोकर रखा ही थी। नरमीन समझ रही थी कि हारिस ईमान से दूर हो जाएगा, लेकिन अनजाने में ही वो इन दोनों को और करीब कर गई थी। आज किधर किधर जख्म दिया तुम्हें इन्होंने? हारिस ने इसके पास नीचे बैठते हुए कहा। आज तो मेरा पूरा बदन छलनी कर दिया बुआ ने। ईमान इस दर्द को याद करके रोने लगी थी। हारिस इसके आँसू साफ करने लगा। चुप कर जाओ ईमान, बस कुछ दिन और ये बर्दाश्त कर लो, फिर सब ठीक हो जाएगा। हारिस इसे तसल्ली दे रहा था। हारिस आप बुआ से इतना डरते क्यों हैं? ईमान ने आज इसके बेपनाह तवज्जो पाकर आखिर वो सवाल पूछ ही लिया जो वो काफ़ी दिनों से पूछना चाहती थी लेकिन पूछ नहीं पाई थी। ईमान मैं मजबूर हूँ इसलिए ये सब बर्दाश्त कर रहा हूँ और तुम्हें भी ये बर्दाश्त करना पड़ेगा। कैसी मजबूरी, हमको भी बताओ। ईमान बच्चों की तरह जिद लगाकर बैठ गई थी। ईमान बुआ के अहमकाना हरकतों की वजह से उनके शौहर उनको मारते पीटते थे, लेकिन वो घर आकर बैठ गए, सारा इल्ज़ाम अपने शौहर पर डाल दिया और इनके खिलाफ मेरे अब्बा के इतने कान भरे कि उन्होंने इसके शौहर का कत्ल ही कर दिया। फिर शाह खानदान ने मेरे बाबा का कत्ल कर दिया। बुआ ने मेरी माँ को जहर दे के मार दिया और फिर हम यतीम हो गए तो सारी बरादरी के सामने बुआ ने ड्रामा करना शुरू कर दिया, इसलिए हमारी सारी जायदाद उनके नाम कर दी गई और हम उनके सामने मजबूर हैं, कुछ कर नहीं सकते। भाई साहब उनकी हकीकत को जानते थे, इसलिए वो मुझे हमेशा उनसे दूर रखना चाहते थे। भाई ने कारोबार अपनी मेहनत से सेट किया था जो अब मैं चला रहा हूँ और मैं बुआ से अपनी सारी जायदाद वापस लेकर रहूँगा, इसके लिए कोशिश कर रहा हूँ। तुम बस सब्र करो, फिर सब ठीक हो जाएगा। हारिस ने अपनी सारी कहानी से बता दी थी। अब इसका दिल मुकम्मल साफ़ हो चुका था कि हमारा हीरो बुज़दिल नहीं है। अच्छा अब दवाई लगा दूँ तुम्हें? हारिस ने इसकी तरफ देखते हुए कहा। नहीं जलन होती है। ईमान ने बच्चों की तरह मुंह बनाया। अच्छा जी सारा दिन सब कुछ बर्दाश्त कर लेती हो और ये जलन बर्दाश्त नहीं होती तुमसे। हारिस ने इसे आंखें दिखाते हुए कहा। अच्छा फिर आपने अपनी आंखें बंद रखनी है। ईमान ने इसकी तरफ देखकर कहा। अच्छा ठीक है मैं अंदाजे से लगा दूंगा। ईमान ने कपड़ा ऊपर कर दिया। हारिस ने इसकी कमर पर हाथ रखा तो इसे जगह जगह पर सूजन सोजिश महसूस हुई। इसका दिल तड़प उठा। इसने इसे दवाई लगानी शुरू कर दी। ईमान सख्ती से जब्त करके बैठी रही। ये लो लग गई, बस इतनी सी बात थी। हारिस ने इसके सामने आकर कहा। चलो अब सो जाते हैं, फिर सुबह जल्दी भी उठ तो उठना है। हारिस इसे कहता हुआ बेड पर लेट गया और वो भी सुकून से अपने बिस्तर पर सो गई। सुबह उठकर ईमान किचन में आ गई थी। हारिस भी नीचे ही आ गया था। बुआ भी अब हारिस के पास आकर बैठ गई थी। ईमान दोनों के लिए चाय लेकर आई आ गई थी। रात को मेरे लिए तीन रोटियां लेकर आया करो, सारा दिन का थका हुआ होता हूँ और तुम दो छोटी छोटी रोटियां आगे रख देती हो, भूख ही नहीं उतरती और सालन भी थो, बिल्कुल थोड़ा सा होता है। हारिस सख्ती से ईमान को कह रहा था। जी ईमान ने बस इतना ही कहा। अरे बगैरत अपने शौहर का तुझे कोई ख्याल नहीं, मेरा बच्चा भूख रोज़ भूख रख के सोता है, आइंदा मैं तेरी ऐसी कोई शिकायत ना सुनूं। बुआ ने भी अपनी तरफ से इसे डांटना ज़रूरी समझा। ईमान किचन में जाकर नाश्ता बनाने लगी। नरमीन भी उठकर आ गई थी। हारिस कभी हमें भी टाइम दे दिया करो, हर टाइम ही बाहर रहते हो। नरमीन ने हारिस के पास बैठते हुए कहा। काम ज़्यादा होता है इसलिए बहुत मसरूफ़ होता हूँ। हारिस ने चाय पीते हुए कहा। शादी के बाद भी ऐसा ही करोगे? नरमीन ने बड़े रोमांटिक अंदाज में पूछा। हारिस जानता था अब ये नहीं कर सकता वरना फिर रोला पड़ेगा और फिर सज़ा ईमान को भुगतनी पड़ेगी। फिर टाइम मैनेज कर लूँगा किसी तरह। हारिस ने चाय का कप मेज़ नीचे मेज़ पर रखते हुए कहा। आवाज़ सारी किचन में जा रही थी। तो क्या हारिस नरमीन से शादी कर लेगा? ईमान का ये सोचकर ही दिल दहल गया। इसने जल्दी जल्दी अपनी सारी तवज्जो नाश्ता बनाने पर लगा दी। हारिस नाश्ता करके चला गया था। नरमीन ने भी हारिस के साथ ही नाश्ता किया था। फिर ज़रमीन के कमरे में चली गई। आज का क्या मंसूबा है तेरा? ज़रमीन ने नरमीन को कमरे में दाखिल होते हुए पूछा तो पूछ दाखिल होते देखा तो पूछने लगी। आज तो दिल कर रहा है इसका उसके मुंह पे तेज़ाब फेंक दूँ, जो मासूम शक्ल है, देखने के लायक ही ना रहे। नरमीन ने गुस्से से कहा। सोच ले ऐसा करके कोई फ़ायदा होने वाला है तो। ज़रमीन ने इसे इजाज़त दे दी थी इस घिनौने खेल की। शाजी ये सब सुन चुकी थी। इसने फ़ौरन जाकर ईमान को बताया था। ये क्या कह रही हो, अब हम खुद को कैसे बचाएंगे? ईमान ने परेशान सा होकर कहा। बीबी जी मेरा काम था आपको बताना, इससे आगे मैं कुछ नहीं कर सकती वरना ये लोग मेरा कीमा कर देंगे। शाजी ने डरते डरते कहा। ईमान फ़िक्र में ही खड़ी थी जब बुआ नाज़िल हो गई थी। अभी तक इधर खड़ी है, काम किसने करना है, तेरी अम्मा को बुला लाऊं क्या इधर? बुआ ने इसको बालों से पकड़ते हुए बाहर ले जाते हुए कहा। ईमान कुछ नहीं बोली, इसे चुप बस चुप रहना था अपनी मोहब्बत के लिए। इसने झाड़ू दे ली पूरे घर की। जब पोछा लगाने लगी तो नरमीन बार बार आकर कुछ ना कुछ फेंक देती। ईमान बार बार पोछा मारती आकर कर ली है पूरी सफाई, लेकिन दिल ही दिल में नरमीन को कोसती रही। नरमीन ने जानबूझकर बुआ के रास्ते में तेल गिरा दिया। बुआ फिसल कर नीचे गिर गई। हाय मैं मर गई। बुआ की आवाज़ सुनकर सब इकट्ठे हो गए। इसको उठाकर बेड पर बिठाया। नरमीन ने आकर और झटका दिया कि पूछा पोछा तो ईमान के ज़ुम्मे था तो फिर तेल इसने साफ़ क्यों नहीं किया, जानबूझकर आपको गिरा दिया। वही बुआ वहीं से उठ खड़ी हुई। ईमान को जाकर बालों से पकड़ कर खींचती हुई पूरी हवेली में घुमाती रही। ईमान को काफ़ी रगड़े आ गई थी, लेकिन बुआ इसे फिर भी माफ़ करने वाली नहीं थी। आखिर ईमान हिम्मत हार कर बेहोश हो चुकी थी।
बुआ ने इसे वहीं हवेली के दरवाजे पर फेंक दिया। कोई नौकर भी इसको उठाने की हिम्मत नहीं कर रहा था। वो सारा दिन इधर बेहोशी की हालत में पड़ी रही। रात को भी किसी ने इसकी परवाह नहीं की। जब हारिस आया तो इसे दरवाजे पर बेहोश पड़ी देख इसके अपने होश गुम हो गए थे। इसको जल्दी से उठाकर अस्पताल ले गया। कुछ ट्रीटमेंट के बाद ईमान होश में आ चुकी थी। हारिस इसके पास ही बैठा हुआ था। ईमान, मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सका। हारिस ने रोते रोते इसके हाथों को अपने हाथों में लेकर चूम लिया। हारिस, आप रोए नहीं, बस कुछ दिन की ही तो बात है, फिर सब ठीक हो जाएगा। ईमान अब भी हारिस को हौसला दे रही थी। डॉक्टर साहब, मैं इसको घर लेकर जाना चाहता हूँ। हारिस ने डॉक्टर से बात की, लेकिन इनकी हालत ऐसी नहीं है कि इनको अभी घर ले जाया जाए। डॉक्टर ने ईमान की हालत को देखते हुए कहा, नहीं डॉक्टर साहब, मैं इसको लेकर जाना चाहता हूँ घर, आप इसे डिस्चार्ज कर दें। वो जानता था अगर ईमान इधर एडमिट रही तो बुआ को लगेगा कि मुझे उससे हमदर्दी हो गई और मेरा बिना बना बनाया मंसूबा खाक में मिल जाएगा। हारिस इसको घर लेकर आ गया था। ईमान में अभी भी ताकत थी क्योंकि अब वो सख्त जान बन चुकी थी। अब इसे इन तकलीफ़ों को बर्दाश्त करने की आदत हो चुकी थी। इसलिए इसने घर आते ही हारिस को इसके कमरे में भेजकर इसके लिए खाना ले आई। आपने आज सुबह तीन रोटियां कही थी, हम तीन ही ले आई हैं ले आई हूँ। ईमान ने खाना इसके सामने रखते हुए कहा। दोनों ने मिलकर खाना खा लिया था। ईमान ने तेज़ाब वाली बात हारिस को बता दी थी। वो भी काफ़ी परेशान हो गया था ये सुनकर। तुम फिक्र ना करो, बस अब काम नज़दीक पहुंचने वाला है मेरा, फिर इन सबको इनके अमाल का बदला मैं अच्छी तरह दूंगा। हारिस ने अपनी मुट्ठियाँ गुस्से से बंद करते हुए कहा, आप नरमी से शादी कर लें। ईमान ने आहिस्ता से पूछा। कर लेंगे? ईमान ने आहिस्ता से पूछा। नहीं, कभी भी नहीं करूँगा शादी मैं उससे। हारिस ने बेड पर लेटते हुए कहा। मुझे नींद आई है, सोना है। हारिस ने कहकर करवट बदल ली थी। ईमान का दिल तो खुशी से बाग बाग हो गया था कि ये सिर्फ हमारे हैं। तुम इसको अस्पताल क्यों लेकर गए थे रात को? बुआ ने हारिस को नीचे आते देखकर गुस्से से पूछा। बुआ, जुल्म करो जितना मर्जी, लेकिन इसे मारना नहीं है हमें। अगर ये मर गई तो हम सब मुश्किल में फंस जाएंगे, फिर हमें कोई नहीं बचा सकेगा। आप मेरी बात को समझने की कोशिश करें। हारिस ने बुआ के कंधों पर हाथ रखते हुए इन्हें प्यार से समझाया। अरे नहीं मरने लगी थी, ये बेहोश तो हुई थी, खुद ही होश आ जाता। तुमने ऐसे ही इस मनहूस मारी पे इतना खर्चा कर दिया। बुआ का गुस्सा अब तो अब ठंडा हो गया था, लेकिन नाराज़गी अभी भी दिखा रही थी हारिस पर। बुआ, मैंने इसको बहुत बुरी हालत में देखा था, इसलिए लेकर गया था। चलिए अब माफ़ कर दे, आइंदा ऐसी गलती नहीं होगी। हारिस ने कानों को हाथ लगाते हुए कहा। अच्छा अच्छा अच्छा, छोड़ ये बुआ कान। बुआ भी हंसने लगी। हारिस ने भी दिल में शुक्र अदा किया कि मम्मा मामला ज़्यादा नहीं बिगड़ा। नाश्ता करके हारिस चला गया था। पीछे से वही काम जो ईमान रोज़ करती थी करती रही। नरमीन अपनी चालें चलती रही। बुआ इसे मारती पीटती और फिर मार सहकर काम में लग जाती। हारिस रात को आकर इसके दुख दर्द सह सुनता, फिर इसे तसल्ली देता। ऐसे ही काफ़ी दिन गुजर गए थे। नरमीन तो जाने का नाम नहीं भी नहीं ले रही थी। अब वो अपने तेज़ाब वाले खेल को भी खेलने का इरादा कर चुकी थी, लेकिन इससे पहले ही इसे ज़मीन ने रोक दिया। इस दिन तो आपने मुझे इजाज़त दे दी थी, फिर अब क्यों रोक रही हो? नरमीन ने गुस्से से पूछा। हाँ दे दी थी इजाज़त, लेकिन अगर इसका मुँह जल गया तो फिर वो घर चली गई वापस तो वो फिर हमें नहीं छोड़ेंगे। इसलिए ऐसा खेल खेलो जिससे इसको तकलीफ़ भी होती रहे और हमारा नाम भी ना आए। ज़रमीन ने इसे समझाया।
ऐसी क्या सज़ा दूँ? अब हर सज़ा तो आ, वो पी चुकी है, इस पर तो कोई असर ही नहीं होता। नरमीन ने मुँह फुलाकर कहा, जो भी कर पर तेज़ाब वाला मंसूबा तो रहने दे। ज़रमीन इसे हुक्म सुनाकर उठ गई थी। फिर इसके शैतानी दिमाग में ख्याल आ गया था, हमें पकौड़े खाने हैं। नरमीन ने आकर किचन में मसरूफ़ खड़ी ईमान को कहा। ईमान ने हाँ में सर हिला दिया, पकौड़ों का मसाला बनाने लगी। जब तेल का वक्त तलने का वक्त आया तो नरमीन भी ऊपर आकर खड़ी हो गई और आग तेज़ करने लगी। पकौड़े जलने शुरू हो गए। फिर नरमीन ने रोला डाल दिया कि पकौड़े जला रही है। बुआ वहाँ पहुँच गई। नरमीन की आवाज़ सुनकर फिर तुझे खाना बनाना कब आएगा? बुआ ने कहते ही इसको बालों से पकड़ लिया और गर्म घी में इसका हाथ डाल दिया। ईमान की चीखें निकल गई। बुआ ने फिर इसको जल वो जलते पकौड़े तलने शुरू कर दिया। ईमान तड़पती रही पर कोई इस पर तरस खाने वाला नहीं था। नरमीन के दिल को तो सुकून मिल गया था। ईमान रोती तड़पती काम करती रही। रात को जब हारिस आया तो बेख्याली में ही इसके गले लगकर रोने लग गई। ईमान पीछे हटो, क्या कर रही हो? बुआ या नरमीन देख लेंगी। हारिस ने इसे पीछे किया क्योंकि अभी वो हवेली के दरवाजे पर ही खड़ा था। जिसके आंसू हारिस को बहुत तकलीफ दे रहे थे। इसने इसे कमरे में आने का कहकर ऊपर चला गया था। ईमान खाना लेकर ऊपर आई। हारिस ने इसके हाथ से खाना पकड़कर साइड टेबल पर रख दिया, खुद इसे गले से लगा लिया। क्या हुआ है ईमान? वो पूछ रहा था, लेकिन ईमान रोती जा रही थी। फिर इसने अपना हाथ दिखाया, इसे हारिस को तड़प उठा। चुप करो ईमान, बस दो दिन और फिर तुम्हें कोई हाथ लगाने की हिम्मत भी नहीं करेगा। मेरा सारा काम तकरीबन हो चुका है, बस मुंशी रोला डाल रहा है, इसे कंट्रोल कर लूँ फिर बुआ का काम तमाम। हारिस ने ईमान को हौसला देते हुए कहा और उठकर इसके हाथ पर दवाई लगाई, साथ में इसे अपने हाथों से खाना खिलाया, फिर इसे बिस्तर पर लटा दिया। बर्तन भी तो रखने हैं किचन में, ईमान कहने लगी। मैं खुद रख लूँगा, तुम आराम करो। हारिस बर्तन उठाकर किचन में ले गया, धोकर रखा है। सुबह नाश्ता करके हारिस मुंशी के पास पहुँच चुका था। आए हारिस साहब, आज आप हमारे कैद खाने का रास्ता कैसे भूल गए? मुंशी चुप मुंशी चापलूसी पे उतर रहा था। मुंशी तो अच्छे से जानता है मैं यहाँ क्यों आया हूँ। हारिस ने बगैर किसी लगी लगाई के इसे आंखें दिखाते हुए कहा, लेकिन मैं ये नहीं कर सकता। मुंशी आज भी इनकार कर रहा था। तुझे क्या चाहिए, कितना पैसा चाहिए? हारिस ने अभी से लालच देने की कोशिश की। ना मलिक जी ना, मुझे पैसे की ज़रूरत नहीं है, मैं वफादार हूँ आपका, बुआ का, और हमेशा वफादार ही रहूँगा। मुंशी ने अपनी बात मुकम्मल की। देख मुंशी, तरीके से मना, मनाने की कोशिश की थी तुझे, लेकिन तुझे समझ नहीं आई। अब जो मैं करूँगा तो बस देखते रहना। हारिस ने खड़े होते हुए कहा, साहब मलिक साहब जो भी कर ले, मैं बुआ के साथ वफादारी निभाऊंगा। मुंशी भी जानता था कि एक दफ़ा हारिस कामयाब हो गया तो फिर इसे फूटी कौड़ी भी नहीं मिलनी, और बुआ के रहते तो वो सारी अय्याशियाँ जी भर के करता था, इसलिए बार बार वफादारी की बातें कर रहा था। लेकिन हारिस भी इसकी वफादारियों को जानता था, इसलिए इसे पिछले दो दिन से इसने कैद में डाला हुआ था। लेकिन मुंशी बात मानने के लिए तैयार ही नहीं हो रहा था, इसलिए हारिस ने और भी मंसूबा बना लिया था। रियाज, इसको जंजीरों से बांध और इसके साथ वो सलूक करो जो आज तक किसी ने किसी के साथ ना किया हो। हारिस ने अपने एक मुलाजिम को बुलाकर इसे हुक्म दिया, आपने जो करना है कर लें, पर मैं अपनी बात पे कायम हूँ। मुंशी दिल में डर तो गया था, लेकिन फिर भी मजबूत मजबूत बनने की कोशिश कर रहा था। तो ठीक है, जब तुम मर मर जाओगे तो फिर तो मेरा काम और भी आसान हो जाएगा, हारिस ने मुस्कुरा कर इसे देखते हुए कहा और निकल पड़ा। ईमान को हाथ पे छाले पड़ गए थे, जिसकी वजह से इसे काम नहीं हो रहा था। हारिस ने बुआ के कान में डाल दिया था कि जले हुए हाथ से बना हुआ खाना मैं नहीं खाऊंगा, इसमें बहुत जरासीम होते हैं, इसलिए बुआ ने आज इससे खाना नहीं बनवाया था। लेकिन झाड़ू पोंछा वो ज़ख्मी हाथ से ही भी लगाती रही थी। रात को हारिस वापस आकर अपने कमरे में चला गया था। ईमान इसके लिए खाना लेकर आ गई थी। क्या बना हारिस इस मुंशी का? ईमान को हारिस सारी बात बता चुका था, इसलिए इसने आते ही वही सवाल पूछा। अभी तो नहीं माना, लेकिन मनवा के रहूँगा, हारिस ने खाना खाते हुए कहा। खाना खाने के बाद हारिस ने इसे हाथ पे दवाई लगा दी थी और फिर वो जल्दी ही सो गया था, क्योंकि इसे कल हर हाल में अपना काम मुकम्मल करना करवाना था। मलिक साहब, मुंशी नहीं मान रहा, हमने उसे बहुत मारा पीटा है, लेकिन इस पर कोई असर नहीं हो रहा। रियाज ने हारिस को फ़ोन करके बता दिया था जब वो डेरे पे बैठा था। ठीक है, तुम इसके बच्चों और बीवी को अगवा कर लो, फिर देखते हैं कैसे नहीं मानता। हारिस ने इसको नया हुक्म दे दिया था। रियाज ने इसके बच्चों को अगवा कर लिया था और हारिस को भी वही बुलवा लिया था। देखो बच्चों, मैं तुम्हें कोई भी तकलीफ़ नहीं देना चाहता, बस जब तुम्हारे अब्बू से तुम्हारी बात करवाऊँ तो तुम लोगों ने ज़ोर ज़ोर से रोना है कि हमें ये लोग मार रहे हैं, फिर मैं आपको चॉकलेट भी दूंगा। हारिस ने इन बच्चों को बहला लिया था। इन्होंने फ़ोन पे ऐसे ही किया जैसे हारिस ने इन्हें कहा था। आकर मुंशी अपने बच्चों के सामने हार गया। ठीक है, जब तक मेरा काम नहीं हो जाता तुम्हारे बच्चे मेरे कब्ज़े में रहेंगे। हारिस ने इसे एक और धमकी लगाई। वो मान गया सब करने के लिए। बुआ जी, मुंशी आया है। नदी ने आकर बुआ को इतला दी। ठीक है, इसको बिठाओ, हम आती हैं। बुआ ने बेड से उठते हुए कहा। नदी ने मुंशी को बिठा बैठक में बिठा दिया था। बुआ भी वहाँ आ गई थी। हाँ मुंशी, आज तो किस काम से आया है आ गया इधर? बुआ ने बैठते ही सवाल किया। बुआ जी, वो कुछ कागज़ पर आपके अंगूठे लगवाने थे, वही लगवाने आया हूँ। मुंशी ने कागज़ को आगे करते हुए कहा। ये किस चीज़ के कागज़ हैं? बुआ ने इससे तफसील पूछी। बुआ जी, वो आजकल हुकूमत ने कुछ कर्ज़ों का ऐलान किया है, हम भी चाहते हैं कि इस मौका से फ़ायदा उठा लें। मुंशी ने सारी सूरत हाल इन्हें समझाई। लेकिन हमें तो कर्ज़ों की कोई ज़रूरत नहीं है। बुआ भी कोई कम चलाक नहीं थी। बुआ, ज़रूरत तो है, मैं ये कर रहा हूँ। आपको पता है हमारी वो साइड वाली ज़मीन कब से खाली पड़ी है, वो और बाकी ज़मीनों से वो हमें आमदन आती है, वो दोबारा इसी में वो लग जाती हैं और मैं और वो ज़मीन वैसी की वैसी पड़ी है, अलबत्ता हमें इससे काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। मुंशी ने हारिस की पढ़ाई हुई पट्टी पढ़ना शुरू कर दी थी। अच्छा, अब हमें तो कोई समझ नहीं है इन सब रोलों की, एक तुझ पे ही हमारा एतबार है, वरना तो कोई भी हमारा अपना नहीं है। मलिक आसम ने तो बहुत कोशिश की थी हमसे ज़मीन वापस लेने की, पर तूने हमें सही वक्त पर आकर बता दिया था, इसलिए हम बच गए। अब भी हम सिर्फ तुझ पे एतबार कर सकते हैं। दो इधर कहाँ लगाना है अंगूठा? बुआ ने इससे कागज़ लेते हुए पूछा। मुंशी ने सारी जगह पे इनसे अंगूठा लगवा लिया था। वो कानूनी तौर पर ज़मीन हारिस के नाम हो चुकी थी। अच्छा बुआ, मैं चलता हूँ। मुंशी इजाज़त लेकर खड़ा हो चुका था और बाहर निकल गया। मुंशी ने सारे कागज़ हारिस को पकड़ा दिए और अपनी बीवी बच्चों को इससे रहा करवा लिया। हारिस को आज सब कुछ मिल चुका था, इसकी खुशी को इंतहा न थी। वो जल्दी ही वापस आ गया था, लेकिन अकेला नहीं आया था, अपने साथ पुलिस को भी लेकर आया था। अरे पुत्र, ये पुलिस क्यों आई है? बुआ ने हारिस के साथ आती साथ आती हुई पुलिस को देखकर पूछा। ये बात आप इन्हीं से पूछ लें, हारिस ने पुलिस की तरफ इशारा करते हुए कहा। हम आपको अपनी बहू पर बेजा जुल्म करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार करते हैं। इंस्पेक्टर ने इनको देखते हुए कहा। एक खातून लेडी ने इनके हाथों में हथकड़ी पहना दी थी। ये किसने कहा कि हम जुल्म करते हैं? झूठ है ये बुआ, चलाई चलाने की ज़रूरत नहीं। आपके भतीजे मलिक हारिस बिलाल ने आपके खिलाफ दरख्वास्त दी है। इंस्पेक्टर ने बात पूरी की। ये क्या कह रहे हैं पुत्र, तूने हम पे पर्चा कर दिया? बुआ ने इसकी तरफ देखते हुए कहा, जो अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए इन्हीं इन्हें ही देख रहा था। जी बुआ, मैंने ही पर्चा करवाया है आप पर और इसका सबूत भी मैं इनको दे, दे दिखा देता हूँ। हारिस चलता हुआ ईमान के पास आया जो अब हैरत और खुशी की हालत में खड़ी थी। हाथ दिखावा दिखाओ अपना। हारिस ने इसका हाथ पकड़कर आगे कर दिया और कुछ और भी सबूत चाहिए तो अपनी किसी खतून सिपाही से इसके जिस्म के सारे ज़ख्म दिखवा लें। हारिस ने एक खतून की तरफ इशारा करते हुए कहा, नहीं हारिस साहब, हमें आपकी बात पर यकीन है। इंस्पेक्टर ने कहा, हम देख लेंगे, तुमको सारा पैसा लगा देंगे और जेल से रहा हो जाएंगे और फिर तुम्हें माफ़ नहीं करेंगे। बुआ ने हारिस को धमकी लगाई। हा हा बुआ, पैसा किधर से आएगा? हारिस ने कहका लगाते हुए कहा, हमारी ज़मीन है सारी, हम इसको बेच देंगे और अपना पर्चा लड़ेंगे। अब ये ज़मीन आपकी नहीं रही, वो मेरे नाम हो चुकी है, वो भी आपके मुंशी के हाथों जिस पे आपको बहुत एतमाद था। हारिस ने चेहरे पर तंज़िया मुस्कुराहट सजाकर कहा, और मैं चाहता तो आपको बहुत पहले अंदर करवा सकता था, लेकिन मैं जानता था कि आप पैसा लगा कर निकल आएंगी, इसलिए ये चाल चली कि पहले ज़मीन अपने नाम करवाई और फिर आपको जेल। बुआ पे तो आज क़यामत टूट पड़ी थी, इसकी सारी मेहनत पर पानी फिर गया था। ले जाएं आप इस इनको इधर से, हारिस ने पुलिस से कहा। हारिस पुत्र, हम तेरी बुआ हैं, हमारे साथ ऐसा ना कर। बुआ ने चलाना शुरू कर दिया, लेकिन हारिस ने मुंह ही मोड़ लिया था। अब वो ज़मीन भाभी की तरफ कदम बढ़ा रहा था। भाभी, मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, आपने मुझे माँ का प्यार दिया है, इसलिए मैं आपकी इन छोटी मोटी गलतियों को नज़रअंदाज करता रहा हूँ और बेहतर है कि आप अपनी गलतियों को सुधार लें। हारिस ने इज्जत से ज़मीन से बात की थी। देवर जी, हमें माफ़ कर दें, हम भटक गए थे, अपने शौहर की जुदाई के गम में हम भूल गए थे कि ईमान तो मासूम है, हम इस पर खुद तो कभी जुल्म नहीं किया, लेकिन बुआ को कभी रोका भी नहीं, इसलिए हम ज़िम्मेदार हैं। ज़मीन ने हारिस के सामने हाथ जोड़ दिए थे, जिनको हारिस ने आगे बढ़कर थाम लिया था। बस भाभी, अब रोना नहीं, बस अब अब बस हमारी खुशियों का वक्त आ गया है। हारिस ने इससे तसल्ली देते हुए कहा, नरमीन तुम आज ड्राइवर के साथ घर जा रही हो अपने। हारिस ने नरमीन को मुखातब करके कहा, लेकिन हम तो तुमसे शादी करना चाहते हैं, फिर क्यों जाएं घर? नरमीन ने मुंह फुलाकर कहा, शादी और तुमसे ये सोचना भी मत, मैं तुम्हें पुलिस के हवाले नहीं किया, यही शुक्र करो, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद हो, वरना बुआ के साथ तुम भी बराबर की शरीक हो। लेकिन नरमीन बोलने लगी थी जब हारिस ने इसे हाथ के इशारे से चुप करवा दिया था। बस अब मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूंगा, तुम तैयारी करो और चली जाओ यहाँ से। हारिस इसे कहता अपने कमरे में चला गया था। जरमीन ने नरमीन को समझा बुझा कर वापस भेज दिया था। ईमान भी रूम में आ गई थी। मुबारक हो हारिस, आखिर हम जीत गए। हारिस ने इसे आगे बढ़कर गले से लगा लिया। तुम्हें भी मुबारक हो, मुबारक हो, आज तुम सब जुल्म से आज़ाद हो गई। ईमान, अब से तुम बेड पे सोया सोया करना। हारिस ने कहा। क्यों, हम क्यों सोने लगे बेड पे? ईमान ने खुद को हारिस की गिरफ्त से आज़ाद करवाते हुए कहा। क्यों का क्या मतलब, तुम बीवी मेरी बीवी हो, मेरे साथ ही सोगी ना? हारिस ने इसे आंखें दिखाते हुए कहा। नहीं, अभी तो हमारा सिर्फ बुआ से बदला पूरा हुआ है, आपसे तो बदला पूरा नहीं हुआ हमारा। ईमान ने मुंह फुलाकर कहा। क्या मतलब, कौन सा बदला? हैरस हारिस ने हैरानी से पूछा। यही बदला कि हमें ऐसे ही उठा कर इधर ले आए, ना हमारी मेहंदी हुई, ना हमने फ़ोटो बनाया और ना ही हमने तुम्हारे साथ कोई शादी की फ़ोटो बनाई। कितने ख्वाब थे हमारे, सारे तोड़ दिया आपने। ईमान ने मुँह फुलाकर ही कहा। अच्छा तो ये ख्वाब हैं तुम्हारे, वो तो अब भी पूरे हो सकते हैं। हारिस ने अपने सीने पर हाथ रखकर बांध कर कहा। क्या हमारे ख्वाब पूरे हो सकते हैं? ईमान ने चहकते हुए कहा। हाँ हो सकते हैं पूरे, लेकिन इससे पहले तुम्हारा किसी अच्छे हॉस्पिटल में इलाज करवाना है। तुम्हारे सारे जख्म भर जाएं, फिर तुम्हारी मेहंदी भी होगी, शादी की फ़ोटो भी बनाएंगे। हारिस आप कितने अच्छे हैं, ईमान ने मुस्कुरा कर कहा।
हाँ तुम अच्छी हो इसलिए मैं भी अच्छा हूँ, हारिस ने भी मुस्कुरा कर कहा। अच्छा मैं तुम्हारे लिए कुछ कपड़े लेकर आया हूँ, ये देखो। हारिस ने एक शॉपर को उठाते हुए कहा, हमारे लिए कपड़े, हम नए कपड़े पहनेंगे। ईमान की आंखों में आंसू आ गए थे इन कपड़ों को देखकर। हाँ तुम नए कपड़े पहनोगे, चलो ये आंसू साफ करो, हारिस ने इसे आंखें दिखाते हुए कहा। ईमान ने जल्दी से आंखें साफ कर ली और कपड़े बदल कर आ गई। रेड कलर का सूट इस पर बहुत ही खिल रहा था। हारिस की तो नज़र ही नहीं पीछे हो रही थी। हारिस इसको लेकर शहर चला गया और एक बहुत अच्छे अस्पताल में इसे एडमिट करवा दिया। खुद भी टाइम निकाल कर इसके पास चला जाता था। पूरे एक मंथ बाद ईमान को हारिस घर लेकर आ चुका था। इस आज इसकी मेहंदी थी। ईमान और वर्दा अम्मा और वर्दा चाची भी आई हुई थी। ईमान इनको देखकर इनसे लिपट कर रोने लगी। अम्मा हमने तुझे बहुत याद किया। ईमान ने रोते हुए कहा, बेटा याद तो हमने भी तुम्हें बहुत किया, लेकिन अब सब सही हो गया है। बुआ को इसके जुर्मों की सज़ा मिल चुकी है और हारिस जैसा शख्स तुम्हारी ज़िंदगी में है, इससे बढ़कर हमें कुछ नहीं चाहिए। अम्मा ने ईमान के आंसू पूछते हुए कहा। वर्दा चाची ने भी आगे बढ़कर ईमान को गले से लगा लिया था। ईमान आज बहुत खुश थी। हारिस ने यूनी के दोस्तों को भी बुलाया हुआ था, जिस पर ईमान की भी कुछ दोस्तें शामिल थी। वो सब भी बहुत प्यार से मिली। ईमान को मेहंदी का खूबसूरत स्टेज सजाया गया था। ईमान को ब्यूटी पार्लर वाली ने आकर तैयार किया था। पीले रंग का कामदार फ्राक और साथ में चूड़ीदार पजामा, ऊपर सलीके से रखी हुई चेजी और फिर जो जो चंबेली के फूलों से सजी ईमान बहुत प्यारी लग रही थी। सब इसकी तारीफ़ कर रहे थे। हारिस ने मूवी वाले को भी बुलाया हुआ था, जो आज तक गांव में किसी ने नहीं बुलाया था, लेकिन हारिस ईमान की हर छोटी से छोटी ख्वाहिश पूरी करना चाहता था। ईमान को स्टेज पर बिठाकर सबने बारी बारी मेहंदी लगाई। फिर बाद में इसका फ़ोटो शूट भी करवाया गया। ईमान ने जैसा टीवी में देखती थी, इससे भी बढ़कर हकीकत में हारिस इसे खुशी दिए देने की कोशिश कर रहा था। दूसरे दिन भी ईमान को लाल जोड़ा पहनाया गया। दोनों स्टेज पर बैठे बहुत भले लग रहे थे। फिर फ़ोटो शूट हुआ और ईमान को कमरे में पहुंचाने का वक्त हो गया था। सब इनको रश्क भरी नज़रों से देख रहे थे। उठाओ मुझे, ईमान ने ज़िद पकड़ ली। क्या मतलब उठाऊँ? हारिस इसे गुरी ले देख लेकर देख रहा था। अरे हमें उठाओ अपनी गोद में और रूम में लेकर जाओ, ईमान ने कहा। मैं इन सब के सामने तुम्हें उठाऊं, तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? हारिस ने इसे आंखें दिखाते हुए कहा। हाँ इन सब के सामने उठाओ, ईमान ने भी इसको आंखें दिखाते हुए कहा। मैं नहीं उठा रहा तुम्हें यहाँ सबके सामने, हारिस ने इसे बेजारी से इसके ऊपर झुक कर कहा। लेकिन मुझे तो सबको दिखाना है, वो जैसे फिल्मों में होता है कि हीरो हीरोइन को गोद में उठा कर ले जाता है रूम में और बाकी सब तालियां बजाते हैं, ईमान ने ख्यालों की दुनिया में खोए हुए कहा। लेकिन वो फिल्म होती है, रियल लाइफ में ऐसा अच्छा नहीं लगता, हारिस ने इसे समझाने की कोशिश की। अरे पुत्र इसको उठा कर ही ले जाओ, इसने अब ज़िद कर ली है तो यह पूरी करवा कर ही रहेगी। अम्मा ने इन दोनों की नोक झोंक सुनी तो आगे बढ़कर हारिस को कह दिया, लेकिन अम्मा जी सबके सामने, हारिस ने कान की लू को हाथ लगाते कहा। चलो अम्मा फिर वापस ईमान ने अम्मा का हाथ पकड़कर मुड़ने लगी। अरे रुको मैं ले जाता हूँ, हारिस ने आकर तंग आकर उठाने के लिए तैयार हो गया था, लेकिन मुसलसल इसे गुजी गुरी लेकर देख रहा था। हारिस ने इसे अपनी बाहों में उठाया, सबने तालियां बजानी शुरू कर दी। हारिस आहिस्ता आहिस्ता चलता इसे अपने रूम में ले गया था। रूम बहुत ही खूबसूरत सजा हुआ था। ताज़ा ताज़ा फूलों की पत्तियां बेड पर फैली हुई थी। हारिस ने इसे बेड पर लाकर बिठा दिया था और खुद इसके सामने बैठ गया और इसे देखने लगा। ईमान को अब शर्म आ रही थी, वो इसकी नज़रों के एहसास से खुद को निकलना भी नहीं चाहती थी, लेकिन शर्म से सुर्ख भी हुए हुई पड़ी थी। ईमान, तुमने टीवी में ये नहीं देखा कि दुल्हन अपनी मुँह दिखाई भी मांगती है? हारिस इसे नीची नज़रें करके बैठे देखा तो कहने लगा, क्योंकि इसे इससे ये उम्मीद नहीं थी कि वो मुँह दिखाई भी नहीं मांगेगी। हाँ वो तो हमें भूल ही गया। ईमान ने अपने सर पर हल्का साथ मारते हुए कहा, चलें दें हमारी मुँह दिखाई। ईमान ने आगे हाथ कर दिया। हारिस ने इस डायमंड की अंगूठी पहना दी, लेकिन हाथ अभी भी नहीं छोड़ा था। ईमान को फिर शर्म आने लगी, इसने नज़रें झुका ली थी। ईमान, आज से तुम मेरे इस घर की और मेरे इस दिल के मालिक हो। ये घर तुम्हारा है, तुम अपनी मर्ज़ी से यहाँ रहना, जो चाहे करना, बैठ कर हुक्म चलाना और मेरे दिल पर सिर्फ तुम्हारा इख्तियार है। I love you Iman. Haris ने अपने दिल की बात आज ईमान को कह दी थी। ईमान ने सर झुका लिया था। कह कहती है हारिस ने मुँह I love you to कहती सा हारिस ने मुँह तुमने टीवी में ये नहीं देखा कि दुल्हन भी फुलाकर कहती I love you too Haris. Iman को हंसी आ गई। ईमान ने भी इजहार कर दिया था। वैसे कब से है ये मोहब्बत तुम्हें मुझसे? हारिस ने पूछा। तब से जब से आपने मेरे दर्द को अपना दर्द समझना शुरू कर दिया था। ईमान ने इनकी तरफ नज़र उठाकर कहा। हारिस ने इसके करीब होकर इसे अपनी बाहों में ले लिया था। ईमान और हारिस ने अपनी नई ज़िंदगी को नए सिरे से जीना शुरू कर दिया था। अब कोई दुश्मनी ख़ानदानों में नहीं रह चुकी थी। ईमान, क्या तुम पढ़ना चाहती हो आगे? हारिस ने ईमान से पूछा। नहीं, अब हम अपने बच्चों को पढ़ाएंगे। ईमान ने मुस्कुराते हुए कहा। क्या न्यू मेहमान आने वाला है? पास बैठे सब ने पूछा। समर ने पूछा। हाँ बेटा आने वाला है, न्यू मेहमान, ज़मीन ने इसे बताया। वो किसकी तरह होगा? उमर ने पूछा। तुम पे तो बिल्कुल नहीं जाएगा, वरना तुम कोई लड़की भी नहीं फंसेगी इससे, जैसे तुमसे कोई नहीं फंसती। समर ने उमर को चिढ़ाया। अरे ए, ये क्या बातें कर रहे हो, किधर से सीख ली हैं? तुम्हारा चाचा तो बहुत शरीफ था। हारिस ने इन्हें देखते हुए कहा। हाँ हमें पता है आप कितने आप बहुत शरीफ थे, इसलिए चाची को कमरे में बंद कर दिया था। समर ने फ़ौरन से जवाब दिया। ओ चाची भी बहुत शरीफ थी, इसलिए आप पर रंग फेंक दिया था इस बार। उमर बोला। तुम लोगों को ये बातें किसने बताई? हारिस को हैरत हो रही थी। मीर मीर चाचू ने उमर और समर ने इकट्ठा कहा। सब हंसने लगे। सच में कितना अच्छा टाइम था वो, हारिस ने कहा और ईमान ने भी सर हाँ हूँ कहकर सर हिला दिया। हारिस ने गांव में एक बड़ा बहुत बड़ा स्कूल बनवाया। वहाँ पे दिल खोल कर खर्चा किया। इसने इन सारी रस्मों को ख़त्म करवाया जो नस्ल दर नस्ल चलती आ रही थी। स्कूल में लड़कियों को भी तालीम दिलवाई गई। इस तरह एक अच्छे गांव की तश्कील की तरफ हारिस ने पहला कदम बढ़ा दिया था। The end.